नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं वृश्चिक लगन के द्वादश भावों में चंद्रमा का क्या फल होता है। इससे पहले हम लोगों ने चंद्रमा के जो पहले लग्न हैं वो सारे कवर कर लिए हैं। तो अगर आपने इनसे पहले वाले जो लग्न हैं यानी मेष से लेकर तुला लग्न के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं कि मेरे जन्म, अ, kundli में इस प्रकार से चंद्रमा की लोकेशन है या आपकी जन्म राशि क्या है, वो भी आपको, अ, चंद्रमा के उससे पता लग जाएंगी। तो आप पुराने लग्न में जाएं और लग्न के अलग-अलग भावों में चंद्रमा का फल आप देखें। मैं हूं sanat vajpayee, 15 सालों का अनुभव है मुझे साइंस एंड astrology में, और, अ, हम अपने मित्रों के साथ जब कभी भी समय मिलता है उनके सहयोग के साथ, अ, लेक्चर रिकॉर्ड करते हैं। और आप लोगों के सुझाव, आप लोगों के कमेंट अपेक्षित हैं, तो जो भी आप कुछ सुझाव देना चाहें, कुछ ऐसी राय देना चाहें, आप हमें दे सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं अपने लेक्चर की। अ, वृश्चिक लग्न के बेसिक नेचर को जाने बिना हम, अ, चंद्रमा के अगर नेचर को समझना भी चाहेंगे तो बनेगा नहीं। तो याद रखिएगा, हर राशि का, हर लग्न का एक बेसिक नेचर होता है और वो हमने लग्न वाली रिकॉर्डिंग में कर दिया था। तो पहले आप 12 लग्न वाली वीडियो देखिएगा, उसके बाद आप यहाँ आएंगे तो आपको थोड़ी ज़्यादा आसानी होगी समझने में चीज़ों को। और, अ, अगर हम सिर्फ अभी थोड़ी देर के लिए प्राइमरी इंट्रोडक्शन ना दें वृश्चिक लग्न का, सिर्फ चंद्रमा की यहाँ पर बैठने के प्रभाव को बात करें तो आप ये कह सकते हैं कि वृश्चिक लगन में या वृश्चिक राशि में चंद्रमा थोड़े से अपने आप को डिस्कम्फर्ट पाते हैं। आपने देखा होगा जितने भी द्वादश राशियां हैं, वृश्चिक ही एक ऐसी राशि है जिसके पास, आ, आपको पता है एक हिडन टैलेंट भी कह सकते हैं, हिडन सीक्रेट भी है। यानी ये एक्सट्रीम लेवल पर हेटर भी हो सकते हैं और एक्सट्रीम लेवल पर लवर भी हो सकते हैं। तो ये इनकी खास बात है। अगर इनका लग्नाधिपति इनको फेवर कर दे तो फिर बात बन जाएगी, लेकिन अगर लग्नाधिपति राशि अधिपति दोनों ही, आ, फेवर ना करें तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। जैसे वृश्चिक लगन के लग्नाधिपति जो होते हैं वो हैं मंगल, और मंगल यहाँ पर भी कुछ कंडीशनल है, कुछ शर्तों के साथ हैं। अगर मंगल बहुत ज़्यादा पीड़ित हैं, बहुत कम डिग्री में है, तो फिर इस हाउस की पावर जो है वो केतु के पास ट्रांसफ़र हो जाती है। और आपको पता है केतु और चंद्रमा का हिसाब किताब बनता नहीं है। तो याद रखिए, वृश्चिक लगन में अगर मंगल पीड़ित हैं तो हालात काफ़ी ज़्यादा नाजुक हो सकते हैं। इस व्यक्ति का स्वभाव, आ, कई, कई बार ऐसा लगता है उसके स्वभाव में वो स्वयं भी चीज़ों को अपने अधीन नहीं कर पाता है, कंट्रोल नहीं कर पाता है और भारी नुकसान कर बैठता है अपना भी और समाज का भी। क्लियर हो गया? तो इन लोगों के साथ कोई ना कोई समझाने वाला हमेशा रहना चाहिए, नहीं तो ये गलत फैसले प्राय ले लेते हैं।
एक्सट्रीम, मतलब गुस्सा आएगा तो बहुत ज़्यादा शरीर उनका तनतना जाता है, बहुत ज़्यादा शरीर कांप जाता है और इस कारण से बुद्धि कई बार साथ छोड़ देती है, बुद्धा बुद्धि काम नहीं करती है और गलत डिसीजन लिया जाता है। क्लियर हो गया? तो कई प्रकार के ऐसे केसेस भी देखे गए हैं जहाँ पर वृश्चिक लगन वाले अगर जैसे बृहस्पति अच्छा चला जाए वहाँ पर, तो वो इसी भावना को एक्सट्रीम लेवल पर गॉड के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो ये भी ध्यान रखिएगा, ज़रूरी नहीं है कि भाई वृश्चिक लगन है तो आप सिर्फ, मैं सांसारिक एक्सट्रीमिस्ट की बात कर रहा हूँ, ये पारलौकिक में भी एक्सट्रीम लेवल पर चले जाते हैं। बिकॉज काल पुरुष की kundli में एक वृश्चिक वो है आठवां घर है, और आठवां घर ना सिर्फ मृत्यु का और कष्टों का है, ये मोक्ष का भी परिचायक माना जाता है। तो जिसका वृश्चिक लगन लग्नाधिपति बहुत बली हो जाए, जैसे एक्सेल्ड कर जाए या स्वग्रही होकर वो यहाँ विराजमान हो जाए या दस नंबर पर यहाँ पर आ जाए, और साथ साथ बृहस्पति भी यहाँ भाग्यस्थान में बैठे हुए एक्सेल्ड करके, तो फिर वो एनर्जी, वो एक्सट्रीम एनर्जी वो लगाते हैं विद्या क्षेत्र में। तो ये ध्यान रखना है थोड़ा सा कि ये एक्सट्रीमिस्ट जब मैंने कहा है तो उसको गलत दिशा, हमेशा गलत दिशा में ना ले तो ठीक रहेगा आप लोगों के लिए। हाँ, लेकिन चंद्रमा यहाँ पर अपने आप को बड़े ज़्यादा कंफर्ट महसूस नहीं करते हैं। चंद्रमा क्योंकि मन का कारक है, तो वृश्चिक, अब इनकी क्या है, वृश्चिक लगन भी है और वृश्चिक राशि भी है। क्लियर होगा? तो इनके लिए बहुत ज़्यादा प्रधानता रहेगी मंगल की, और ऐसे व्यक्तियों को आ, मतलब अगर वो इस प्रकार के प्रोफाइल को चुने जहाँ पर किसी को डांटना डपटना पड़ता हो, अनुशासित रहना पड़ता हो, तो इन लोगों के लिए बहुत अच्छा रहता है। क्लियर हो गया? याद रखिएगा, हालांकि जो कमांडर वाली प्रवृत्ति है मंगल की, वो मेष राशि में ज़्यादा सुटेबल होती है। वृश्चिक वाली है, इनके इनका छिरहता बदन होगा, दुबला पतला बदन होता है, और क्रोध आने पर बहुत जल्दी तमतमा जाते हैं वो। क्लियर हो गया? तो ये वृश्चिक लग्न और अब वृश्चिक राशि भी है, तो दोनों ही वृश्चिक पर जा रहे हैं। और चंद्रमा को यहाँ पर प्राय नीच का माना जाता है, लेकिन कई लोग इसको गलत आ, सोच रहे होंगे, सर आपने तो हमारे लिए सब कुछ ही गलत कर दिया। ऐसा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। किसी ग्रह का नीच होने का मतलब होता है कि वो आंख झुकाकर चलता है, और आपको पता है आंख झुकाकर चलने वाले को हम पोलाइट कहते हैं। क्लियर हो गया? यानी देखो, नीच और उच्च में अगर हम कहें, जैसे एक मैलेफिक नेचर होता है किसी का, बड़ा अपने आप को स्वाभिमानी समझना, तो यहाँ पर अहंकार की भावना भी बढ़ने लग जाती है। क्लियर हो गया? तो ये ध्यान रखना है, अहम भाव को भी काबू रखने के लिए ये जो प्रवृत्ति है वो होल्ड करके रखनी चाहिए। क्लियर हो गया? यानी उच्च के अगर ग्रह बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो अहम बढ़ने लग जाता है मनुष्य का। क्लियर हो गया? तो ये भी एक ज़रूरी इंपॉर्टेंट बात है कि जब कभी भी हमारे kundli में कई ग्रह उच्च के आ रहे हैं तो इसका यह मतलब नहीं है कि हमारे जीवन में सब कुछ अच्छे होगा। आप किसी को कुछ समझेंगे नहीं, इस कारण से आपके साथी आपसे दूर चले जा सकते हैं। और नीच के ग्रह होने पर आदमी विनम्र होने लग जाता है। तो ये भी एक आप एडवांटेज भी इसको कह सकते हैं। क्लियर हो गया कि भाई वो बहुत सद कर चलता है, बहुत समझ कर बातचीत करता है। क्लियर हो गया। तो इसलिए ध्यान रखिएगा हर चीज़ का कोई ना कोई रिलेवेंस है। इनफैक्ट जो भी बड़े भक्त राज कहे गए हैं आज तक, जिनका भक्ति में बड़ा नाम है, वो लोग बहुत ज़्यादा पोलाइट, और इसी पोलाइटनेस पर ईश्वर रीझ गया। तो ये ध्यान रखना है कि नीच के ग्रह भक्ति के लिए या धर्म अर्थ काम मोक्षा वाला जो पार्ट है, स्पेशली मोक्षा वाला पार्ट, ये आपका बहुत निखर कर आता है सामने। क्लियर हो गया। तो ये ध्यान रखना है। अब चंद्रमा यहाँ पर और क्या क्या चीज़ें दे सकता है आपको। आपका ज़िंदगी भर जीवन आपको पता है मन के कारक है, तो अपने शरीर को लेकर ही, अपने आप को लेकर ही आप विचार नहीं होगा। अब ये देखना है कि चंद्रमा किस भाव के मालिक हैं। यहाँ पर नौवें भाव के मालिक हैं। तो नौवां भाव क्या होता है? भाग्य का, पिता का और आपके रिसर्च लेवल का। तो यहाँ पर चंद्रमा क्योंकि नीच के माने जाते हैं, तो ऐसा व्यक्ति ईश्वर परायण तो होता है, लेकिन जहां तक बात करते हैं उसको तुरंत चीज़ों के, भाई एक बार में काम किया उसका रिजल्ट मिलेगा नहीं, तो वो अपने आप को भाग्यहीन समझने लग जाता है। भाग्यहीन इसलिए समझेगा क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा जो क्या बोलते हैं उसको, सिलेक्शन रेशो जिसको बोलते हैं या रिजल्टेंट रेशो जिसको बोलते हैं, बहुत कम हो जाता है वो। क्लियर हो गया? काफ़ी ज़्यादा अटेम्प्ट करेगा तब एक बार वो काम उससे हो पाएगा। क्लियर? तो इसीलिए जीवन का पहला फेज काफ़ी कष्ट में ऐसा प्राय बीतता है। और अब इसमें लेकिन मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, अगर इस घर में कोई फेवरेबल प्लैनेट बैठा है जो बहुत लाइक करता है, लाइक जुपिटर, तो वो फिर साध लेगा, यानी चीज को मैनेज कर लेगा। तो ये बात याद रखिएगा, हमने ये सिर्फ इस प्रकार से कहा है अभी बात कि हमने अभी सिर्फ चंद्रमा की बात करें, हम किसी और रिलेशनशिप की बात नहीं कर रहे। तो कई अगर कोई भयभीत होकर इस प्रकार से देख रहा है कि यार मेरे जीवन में सब कुछ खत्म हो गया है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम सिर्फ आपको एक आ, समझाने के तरीके से समझा रहे हैं कि अगर यहाँ पर प्रथम दृष्टि आप देखें kundli में सिर्फ इस ग्रह को, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लोकेशन नहीं माना जाता है। वृश्चिक राशि में जब चंद्रमा बैठते हैं तो अपने आप को काफ़ी डिस्कम्फर्ट महसूस करते हैं, लेकिन बिना आ, दूसरे ग्रहों के म्यूचुअल एस्पेक्ट्स के और उनके कंजंक्शन के हम कुछ भी कंक्लूड नहीं कर सकते हैं, किसी फैसले तक नहीं पहुंच सकते हैं। क्लियर हो गया? तो इसीलिए आप लोगों को किसी भी फैसले पर पहुंचने से पहले सभी ग्रहों के दृष्टि का फल जानना होगा, तभी आप कुछ बता सकते हैं।
यहाँ से नज़र डाल रहे हैं सातवें भाव में। सातवां घर होता है बिजनेस का, पार्टनरशिप का, मैरिड लाइफ का। तो ये लोग क्योंकि उच्च की नज़र है, अपने विवाह को लेके बड़े ज़्यादा रोमांटिक रहते हैं और चाहते हैं मेरा विवाह हो जाए। क्लियर हो गया। बिजनेस को लेकर भी बहुत ज़्यादा इनकी भावना बहुत प्रबल होती है कि मैं व्यापार करूंगा। क्लियर हो गया। तो अगर जैसे इनका जो ये स्वामी है, इनका कर्म क्षेत्र का सूर्य संबंधित इस प्रकार का कोई कार्य करते हैं तो ये बिजनेस में कामयाब भी हो सकते हैं। क्लियर हो गया। याद रखिएगा, ये ना नज़र डाल रहे हैं वो उच्च की है, जहां बैठे हैं वो नीच का है। क्लियर हो गया। तो इनको आ, इनका जो पार्टनर होता है वो भी इनको समझाने वाला होता है, लेकिन एक शर्त है, शुक्र अच्छी स्थिति में होने चाहिए। अगर शुक्र खराब स्थिति में है तो फिर पार्टनर इनसे पीड़ित होगा। क्लियर हो गया। क्योंकि चंद्रमा तो उच्च की नज़र डाल रहे हैं, लेकिन रिजल्टेंट किसके पास है? इस घर के मालिक के पास ओवरऑल रिजल्ट रहेगा। जैसे कई बार क्या होता है, पति पत्नियों के बीच में आपस में तना तनी नोक झोंक चलती रहती है, लेकिन कभी भी ना तो पति अपनी पत्नी को बुरा मानता, ना ही पत्नी अपने पति को बुरा मानती, क्योंकि जो रिजल्टेंट है यानी उस घर का लॉर्ड है, मालिक है, वो अच्छी स्थिति में है। क्लियर। लेकिन मान लीजिए यहाँ पर अच्छे अच्छे प्लैनेट बैठे हैं, लेकिन घर का मालिक अच्छी स्थिति में नहीं है, तो क्या है, हमारा लाइफ स्पैन बिटवीन अच्छा चलता है, लेकिन जब कभी रिजल्टेंट की बात होती है, कोई आपसे पूछता है जीवन कैसा है, कहता है जी जीवन ऐसा ही है, हमारा खराब जीवन है। तो इसलिए ध्यान रखना, घर के मालिक को आप रिजल्टेंट की हैसियत से बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। क्लियर होगा। तो सभी तरीके देखने के हैं। कोई आ, अगर जैसे एजु, एजुकेशन की बात करता है, तो मान लीजिए इस घर का मालिक काफ़ी ख़राब है, लेकिन इस घर में बैठे वाले प्लैनेट अच्छी स्थिति में एक्सेल्ड कर रहे हैं यहाँ पर, तो क्या होता है, ऐसे व्यक्तियों की एजुकेशन तो अच्छी होती है, लेकिन उनका एजुकेशन सर्टिफिकेशन अच्छा नहीं होता। मतलब जो उनको डिग्री डिप्लोमा मिलेगा वो थर्ड क्लास में पास करेंगे, बड़ी मुश्किल से पास करेंगे, लेकिन उनको ज्ञान बहुत होगा। तो इस प्रकार के भी कॉम्बिनेशन देखे जाते हैं। तो अलग अलग इंपॉर्टेंस है जीवन में, तो ये दोनों को ही आपको ध्यान रखना है, कौन सा ग्रह बैठा है और किस ग्रह की दृष्टि पड़ रही है, उस घर का मालिक कौन है। क्लियर। तो आप समझ में आ गया होगा आपको कि व्यक्ति का वृश्चिक लगन जो है एक अपने आप को सीक्रेट्स के बारे में जानना चाहता है, ये इन सब चीज़ों में उसका मन बड़ा लगता है। क्लियर हो गया। वृश्चिक का जो स्वभाव, उस राशि का स्वभाव जब तक नहीं पढ़ेंगे तब तक इसकी पर्सनैलिटी आपको समझ में नहीं आ सकती है। क्लियर हो गया। और भाग्य के बारे में वो अपने आप को प्रथम दृष्टया ऐसा नीच समझता है, या कह सकते हैं क्योंकि चंद्रमा या नीच का है तो वो समझता है कि यार मेरा भाग्य मेरा बिल्कुल साथ नहीं दे रहा है, ऐसा समझता है वो। क्लियर। लेकिन अगर बृहस्पति एक्सेल करते हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा ओवर रूट है नियमों को आ, समझने के। अब हम बात कर लेते हैं अगर हमारे चंद्रमा जो है वो दूसरे भाव में चले जाते हैं। क्लियर होगा। वृश्चिक लगन में दूसरे भाव में अगर चंद्रमा चले जाते हैं तो किस प्रकार का जीवन यहाँ देखने को मिलता है। यस, अब चंद्रमा आ गए हमारे दूसरे भाव में। तो दूसरा भाव किसका कारक है? दूसरा भाव हमारे धन, कुटुंब, वाणी। याद रखिए वाणी यानी हमारा ईश्वरीय तत्व की बात करते हैं, या कहते हैं हमारे वाणी की सिद्धि की बात करते हैं। This is formal communication, third house is formal communication and this is हमारे वाणी की सिद्धि, ईश्वरीय या पारलौकिक बातें। इस प्रकार की बातें हम दूसरे भाव से देखते हैं। किसी ज्योतिषी को अच्छा होने के लिए दूसरा भाव बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। खाली ज्ञान होने से कुछ नहीं होता है, वो किसी को कहता है, वो बात सच, सच साबित हो रही है, किस समय में कही गई है, वो सब दूसरा भाव तय करता है। यानी हमने जो बातें कही वो सौ फीसदी फीसदी सही निकली, वो किसने तय किया? दूसरे भाव ने तय किया। क्लियर हो गया? तो ये यहाँ से देखना आपको, चंद्रमा यहाँ पर बैठा हुआ है धनु राशि में। धनु के मालिक कौन है? बृहस्पति। धनु राशि का स्वभाव कैसा होता है? धनु एक बहुत ही सात्विक राशि है और किसी राजा के दरबार में राजपुरोहित की तरह काम करती है, यानी एक क्षत्रिय विशेष गुण रखने वाला ब्राह्मण है ये। इसको याद रखना, क्षत्रिय विशेष गुण रखने वाला ब्राह्मण कैसे? यानी एक ऐसा ब्राह्मण जो सही को सही, गलत को गलत, अगर किसी ने गलत किया है तो उसको मृत्यु दंड देने में भी ये नहीं चूकते हैं। तो इस व्यक्तित्व का ऐसा स्वभाव होता है यहाँ पर। और वो किस चीज को लेकर इस प्रकार के रहते हैं, याद रखिएगा, राशि का मूल स्वभाव जहां वो बैठा है वहां पर वो ज्यादा दिखाएगा। तो ये स्वभाव अपने कुटुंबियों को लेके दिखाएगा। क्लियर हो गया? देखिए सब राशियां अलग अलग हैं, लेकिन उस राशि का विशेष गुण, जैसे मान लीजिए ये राशि इसकी यहां पड़ जाती, ये यहां पड़ जाती, ये यहां पड़ जाती, तो भी वो गुण तो रखता, लेकिन वो अप्लाई कहां करता? अप्लाई यहां करता, यहां करता, यहां करता, यहां करता। इसलिए याद रखिएगा, किसी एक राशि को आप डिट्टो दूसरी राशि से मैच नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो राशि हो सकता है उसके पहले हाउस में बन रही हो। जैसे मान लीजिए चंद्रमा नौ है तो नौवीं राशि में ही, लेकिन पहले घर में बन रहे हैं या आठवें घर में नौवीं राशि में बन रहे हैं, तो अलग-अलग उसका नेचर हो जाएगा। क्लियर होगा? तो ये बात याद रखिएगा, टू बी वेरी स्पेसिफिक, बहुत ही ज़्यादा सेलेक्टिव होना पड़ेगा, तब आपकी जो आपने बातें कही, आपने भविष्यवाणी है, वो सही दिशा में जा पाएंगी। और चंद्रमा अपने आप को यहाँ पर जैसे आपका बैंक बैलेंस बनाने में बहुत कंफर्ट पाता है, तो आपका बढ़िया बैंक बैलेंस, आपका एसेट अच्छा दिलाएगा, पैतृक संपदा के मामले में अच्छा होगा, और इस मामले को लेकर ये बहुत ज़्यादा सात्विक भी होंगे और क्षत्रिय गुण विशेष यहाँ दिखाई देगा। क्लियर? और अब चंद्रमा का भी एसेंस यहाँ पर आपको जोड़ना है। चंद्रमा क्योंकि वैश्य प्रवृत्ति के हैं और बड़े पोलाइट हैं, बड़े सौम्य हैं, तो आपकी वाणी में एक और मधुरता लाते हैं, मीठी वाणी होती है ऐसे व्यक्तियों की। और भोजन इनको अच्छा खाने के मिलता है, जलीय प्रधान है ये, तो ऐसे अच्छे पेय पदार्थ इनको ऑफर किए जाते हैं। यहाँ से ये देख रहे हैं अपने अपने से सातवें घर को। ये भाव किसका है? मृत्यु का, ये ससुराल पक्ष का भी है, और इससे हम अकल्ट को भी देखते हैं, कोई साधना इस प्रकार की, तांत्रिक साधना ये सब। तो ये मिथुन राशि है और मिथुन राशि का स्वभाव है बृहस्पति मतलब आपका मरकरी यानी बुध का रोमांटिक फेज, क्लियर। अब वो एट्थ हाउस में पड़ रहा है, तो ये बात करते हैं अगर अपने आठवें, अपने, क्योंकि आपके लिंग को भी दर्शाता है, एक्सटर्नल ऑर्गन, क्लियर हो गया। तो ये पार्ट को लेकर उसमें चंद्रमा की भी नज़र है, काफ़ी ज़्यादा सोचनीय रहते हैं, क्लियर हो गया। यानी दूसरे लिंग के प्रति आकर्षण बहुत ज़्यादा होता है ऐसे व्यक्ति को, और चंद्रमा की भी ये नज़र है, तो वो अगर बुध की स्थिति खराब हो जाए तो कई बार वो इस इस भाव के कारण आ, उनको दोष भी संसार में उठाना पड़ता है या कष्ट भी उठाना पड़ता है, क्लियर हो गया। बिकॉज ये कष्टों का घर भी देखा जाता है कि भाई इससे आपको कष्ट होगा या नहीं होगा। और अगर इससे आपको बुध की स्थिति खराब है तो आपको इससे हानि भी उठानी पड़ सकती है, यानी आपके लाभ के साधनों को भी ये रोक सकता है, क्लियर हो गया। तो ये ध्यान रखिए, बिकॉज इसके साथ साथ आय भाव का भी बुध स्वामी है, क्लियर हो गया। लेकिन दोनों राशियों का जो नेचर है वो अलग अलग है। यहां पर बुध बैठे हैं, क्लियर हो गया, यहां पर बुध बैठे हैं, दोनों का राशि प्रवृत्ति अलग अलग है। ये बुध का रोमांटिक फेज है, ये बुध का इंटेलिजेंट रूप है। हालांकि इस राशि को चंद्रमा पसंद करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हमें भूलना नहीं चाहिए कि बुध अंदर अंदर चंद्रमा से कटते हैं, वो अपने आप को शत्रु मानते हैं, क्लियर, माने चंद्रमा को शत्रु मानते हैं अपना, हालांकि कभी चंद्रमा किसी को शत्रु नहीं मानते हैं। तो बुध अपने आप को समझते हैं कि भाई ये मेरा फेवर नहीं करेंगे, स्वयं ही ऐसा समझते हैं। तो इस कारण से एक अंदरूनी इस प्रकार की चीज़ें भी ससुराल पक्ष से व्यक्ति को लगता है कभी-कभी कि भाई मैं ससुराल पक्ष का जो मुझे चाहिए जिस प्रकार का नेचर, वो वहाँ से मुझे नहीं मिल पा रहा है, क्लियर होगा। तो अंदरूनी, हालांकि समाज में किसी को भी, इवन उसको भी ऐसा नहीं लगेगा कि उसको क्या बोलते हैं, सांसारिक दृष्टि से या आपको क्या कह सकते हैं भौतिक दृष्टि से कोई कमी है वहां पर, लेकिन क्योंकि अंदरूनी कलह रहती है, बुध अंदर अंदर कटते हैं चंद्रमा से, तो वो वाली, लेकिन ये भूलना नहीं चाहिए कि चंद्रमा को मिथुन राशि पसंद है, बहुत पसंद है, इसलिए चंद्रमा ज़्यादा बॉदर नहीं करता है। यानी ठीक है, कभी कभी ससुराल पक्ष विचार कर रहा है कि यार ठीक है, वो हो सकता है फिट कैंडिडेट, कई कई बार ऐसा लगता है कि ये हमारा फिट कैंडिडेट नहीं है वो, या वो जो दामाद जैसा विचार किया था वो नहीं है, बट फिर भी चंद्रमा इसको ज़्यादा बॉदर नहीं करता है, क्योंकि बुध शत्रु मान रहे हैं, चंद्रमा शत्रु नहीं मान रहा है, क्लियर होगा। तो ये इस प्रकार से भी आपको विचार करना है और ये भी देखना है कि चंद्रमा किस घर का मालिक है। भाग्य स्थान का मालिक आपके धन भाव में बैठा है, तो आपके पिता से आपको संपदा मिलेगी। और आप कोई हायर रिसर्च करेंगे तो आपको, या लंबी यात्राएं करेंगे तो आपके एसेट्स में बढ़ोतरी होगी। क्लियर हो गया? आपके पैतृक संपदा, रिसोर्सेज का बढ़िया इस्तेमाल कर पाएंगे आप। क्लियर? तो इस प्रकार से भी आप वृश्चिक लगन में दूसरे भाव में अलग-अलग चीज़ों को कनेक्ट करके देख सकते हैं। अब हम चलते हैं वृश्चिक लगन में अगर हम तीसरे भाव में आ जाते हैं तो किस प्रकार का जीवन यहाँ पर देखने को मिलता है। वृश्चिक लगन और ये राशि कौन सी हो गई? मकर राशि। क्लियर हो गया? वृश्चिक लगन एक दो तीन एंटी क्लॉकवाइज गिनते तो मकर राशि। तो अब मकर राशि वाले जो हैं वो आ, पता है आपको, मकर का अगला हिस्सा जो है, ऊपरी हिस्सा, वो तो एक हिरन का है, गुस्सैल हिरन, और निचला हिस्सा मगरमच्छ का है या क्रोकोडाइल का जो जल में रहता है। तो ये बड़े मतलब shani का एग्रेसिव रूप यहाँ पर दिखाई देता है। अगर ये एग्रेशन आप कर्म क्षेत्र में लगाते तो बहुत अच्छा होता। क्लियर हो गया? अभी एग्रेशन कहाँ आ रहा है? आपके भाई बहनों के स्थान पे। तो हालांकि चंद्रमा वहां बैठा है तो जीवन भर आपका मन जो है यहीं रहेगा, आपके भाई बहनों के साथ संबंधों को बनाने में, पराक्रम के बारे में आप विचार करते रहेंगे। क्लियर है? ये आपको कुछ हद तक पराक्रमी तो बनाएगा, पराक्रमी तो आपको बनाएगा ही, क्योंकि shani का जो मकर राशि रूप है इसमें मंगल का भी इनपुट लगा हुआ है। क्यों? मंगल को सबसे ज्यादा प्रिय है। तो आपको ये बात याद रखनी है, किसी भी राशि में जो ग्रह एक्सेल्ड करता है, जो उच्च का हो जाता है, उसको इसलिए तो वो उच्च का लगता है क्योंकि वो उस राशि के स्वभाव को बड़ा ज्यादा फिट मानता है। इसलिए जब कभी भी आप इस राशि की बात करेंगे तो इस घर के मालिक की भी बात करेंगे, और जो ग्रह इसको लाइक करता है उस ग्रह की भी आपको एक, एक इमेज लेकर चलनी है साथ में। क्लियर हो गया? तो कुछ कुछ पराक्रम देखकर तो ऐसे ही लगेगा प्रथम दृष्टया आपको कि भाई ये मंगल का ही पराक्रम है। सबसे अच्छा पराक्रम की बात करें, मोटिवेशन की बात करें तो वो मंगल का ही है। लिखिए, लेकिन दिखने में और होने में फर्क होता है। ये दिख सकता है लेकिन वैसा है नहीं। क्लियर हो गया? तो मंगल तो मंगल ही है। हाँ, मंगल यहां अगर बैठ जाए एक्सेल्ड करके तो फिर बहुत बेहतरीन रिजल्ट होंगे आपके पराक्रम में। और मतलब एक इस प्रकार का चीज है, देखिए चंद्रमा अपने आप को यहां पर इतना ज्यादा कंफर्ट नहीं मान रहा है क्योंकि अंदरूनी कला है shani और चंद्रमा में। क्लियर हो गया? shani ज्यादा पसंद नहीं करते हैं चंद्रमा को, लेकिन अगर एक फीमेलिक किंग जिसका लिंग फीमेल का है, वो राजा कमांडर इन चीफ के साथ बैठा है, तो वो अपने आप को थोड़ा ज़्यादा कंफर्ट महसूस करता है क्योंकि मंगल एक्सेल्ड कर जाता है। तो फिर ये पराक्रम को भी बढ़ाता है और भाई बहनों, आप में कोई ऐसा होगा आपके भाई बहनों में से जिसका बड़ा समाज में बड़ी प्रतिष्ठा होगी, बहुत नाम होगा और वो आपकी बड़ी रिगार्ड करता होगा। क्लियर होगा? तो ये बात भी ध्यान रखनी है आपको। इससे हम देख सकते हैं तीसरे हाउस से स्पेशली आपके छोटे भाई बहन, ठीक हो गया। तो तीसरे घर से वो देखा जा सकता है। अगर मान लीजिए हम थोड़ी देर के लिए सभी ग्रहों को दरकिनार कर दें तो ये क्या बता रहा है खाली चंद्रमा की स्थिति, भाई भाई बहनों के साथ उनके संबंध अच्छे जरूर रहते हैं, लेकिन अगर इसको कहते हैं भाई नेट क्या हंड्रेड परसेंट रिजल्ट रहेगा? नहीं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट का तभी हो सकता है जब चंद्रमा वहां पर अपने आप को या तो एक्सेल्ड कर रहे हो या स्वग्रही मान रहे हो। इसलिए हम कह सकते हैं भाई ठीक है सेवेंटी परसेंट रिजल्ट है but not hundred percent result. Clear होगा? क्योंकि shani का ये वो रूप है जो कर्म के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन जहां संबंधों को बनाने की बात होती है वहां पर गड़बड़ आ जाता है। कम्युनिकेशन को लेकर, फॉर्मल कम्युनिकेशन को लेकर भी इनके अंदर एक एग्रेशन झलकता है, लेकिन एग्रेशन जहां पर भाई बहनों के बीच में आता है वहां थोड़ी तनातनी दिखाई देती है, बस वो थोड़ा गड़बड़ है, बाकी सब अच्छा है। फॉर्मल कम्युनिकेशन आप जा कोई मीडिया वर्क में जाना चाहते हैं, बढ़िया काम करेगा। क्लियर क्लियर हो गया? अगर इन दोनों का कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली संबंध हो जाए तो बहुत अच्छा। जैसे चंद्रमा यहाँ बैठ जाए तो चंद्रमा सूर्य के मित्र हैं यहाँ पर, तो और बढ़िया काम करने लग जाएगा। तो इस प्रकार से भी आप चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हैं। क्लियर? अब चंद्रमा यहाँ से नजर डाल रहे हैं अपने भाव में, ये किसका भाव है? पिता का भाव, भाग्य का स्थान, तो भाग्य से बड़ी मदद मिलेगी इनको, लंबी यात्राएं से फायदा होगा इनको। क्लियर हो गया? और चंद्रमा क्योंकि माता के कारक है और अपने घर को देख रहे हैं, तो यहाँ पर एक बात और दर्शाता है कि ये व्यक्ति जो है आ, पिता माँ के बीच में ये व्यक्ति एक ब्रिज का काम करता है। क्लियर होगा? हो सकता है कि भाई माता पिता में समझ, जैसे माँ कैसी हैं इसको देखना है तो आप चंद्रमा को देखो, लेकिन माँ का आपके प्रति रवैया स्वभाव कैसा है वो देखना है तो आप चौथे घर के मालिक को, चौथे घर की स्थिति को देखो। ठीक हो गया? जैसे क्या होता है, मेरे घर में मेरी माँ बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत स्वाभिमानी है, बहुत शिक्षित हैं, लेकिन हो सकता है मेरा मन उनके साथ ना मैच कर पा रहा हो, वो देखने के लिए हमें चौथे घर के मालिक को देखना पड़ेगा। मेरी बात समझ में आ गई? हाँ, किसी किसी का ऐसा भी होता है, बड़े भाग्यशाली हैं जिसका चौथा घर चंद्रमा का ही है, तो फिर तो जीवन भर व्यक्ति माँ के साथ ही रहेगा, चाहे जो मर्जी परिस्थितियां आए, माँ के साथ दूरी ज़्यादा दिन रह ही नहीं सकती है। क्लियर होगा? तो ये बात थोड़ा विचारणीय है, विचार करनी है आपको। तो चंद्रमा की यहाँ नज़र मानना यानी चंद्रमा कारक है माँ का, भाव है पिता का, तो ये पुष्टि करता है कि आपके कारण माता पिता के संबंध प्रगाढ़ रहेंगे, अच्छे रहेंगे। क्लियर? नाउ अब हम बात कर लेते हैं कि चंद्रमा अगर हमारे वृश्चिक लगन के चौथे भाव में आ जाते हैं तो जीवन किस प्रकार का हो जाएगा? यस, वृश्चिक लगन में चंद्रमा आ गए हैं चौथे भाव में, तो चौथा भाव किसका कारक है? चौथा भाव हमारे सुख का। जो भी मटेरियल संसार में, ये पूरा भौतिक संसार में हम सुख सुविधाएं लेते हैं, इसका सुख आपको मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा ये चौथा घर बताएगा। वाहन भी इससे देखा जाता है, माँ का सुख भी देखा जाता है, आपने जो भवन निर्माण किया है या करने वाले हैं वो भी इससे देखा जाता है, आपका एजुकेशन पैटर्न भी इससे देखा जाता है, भाई आप किस प्रकार की पढ़ाई करेंगे। क्लियर हो गया? एक्चुअली इसको पढ़ाई करना तो नहीं कह सकते, आपके इंटरेस्ट की बात करते हैं। देखिए जहां पर एजुकेशन सर्टिफिकेशन की बात होगी वो पांचवा घर, लेकिन जहां आपके इंटरेस्ट की बात होगी वो चौथा घर। ठीक हो गया। तो चौथे घर का जो आ, मालिक है वो कौन है? shani. shani की स्थिति अगर अच्छी है या ठीक ठाक भी है तो फिर इस व्यक्ति को चंद्रमा यहाँ बैठा है तो व्यक्ति का पूरा ध्यान अपने मकान की तरफ, अपनी माँ की तरफ, क्योंकि माँ का कारक भी है, मतलब चंद्रमा माँ का कारक है और चंद्रमा इस भाव का कारक भी है और यहीं आके बैठा हुआ है, तो बहुत अच्छा होगा। हृदय का भी सूचक होता है, तो यानी उसका हृदय बड़ा कोमल होता है। क्लियर हो गया? यहाँ पर बैठा। देखो वैसे भी कुंभ राशि जो है, कुंभ राशि shani का एक कह सकते हैं प्रॉफिटेबल रूप कहा जाता है। काल पुरुष की kundli में कुंभ राशि ग्यारहवां भाव है, तो shani इस राशि में किसी के साथ ज़्यादा द्वेष नहीं रखता है, ज़्यादा किसी से कलह नहीं करता है। हालांकि यहाँ पर कर रहा है मकर में, लेकिन कुंभ में नहीं करता है। ठीक है, तो ये shani का एक शांत रूप दिखाई देता है कुंभ राशि। तो यहाँ पर ये अपने आप को इतना ज़्यादा डिस्कम्फर्टेबल नहीं मानते हैं चंद्रमा। हालांकि shani अंदरूनी दुश्मनी रखता है, बट फिर भी चंद्रमा यहाँ आपको कंफर्ट स्थिति में पाते हैं एज कंपेयर टू मकर राशि। तो यहाँ व्यक्ति को अपना खुद का वाहन, अपना खुद का घर और माता का सुख, ठीक है, एजुकेशन इंटरेस्ट उसको रहेगा। यहाँ से वो नज़र डाल रहा है। हाँ, लेकिन जो लोग खाली ये देखकर डिक्लेयर कर रहे हैं कि रहेगा, उसको ये भी देखना ज़रूरी है कि shani खराब स्थिति में तो नहीं है। अगर खराब स्थिति में है देन रिजल्ट नेगेटिव होगा, यानी मकान बनते बनते नहीं बनता। क्लियर हो गया? या मकान में हमेशा अड़चन रहती है, कहते जी घर में तो है, वहाँ रहते भी हैं, लेकिन वो कागजात हमारे नहीं हैं। तो कोशिश यही करनी चाहिए अगर shani की स्थिति खराब है, लेकिन चंद्रमा तो बीच का सुख आपको दिलाएगा ही, वाह, घर का सुख दिलाएगा, वाहन का सुख दिलाएगा। तो जब कभी भी आप ऐसी कोई शुरुआत करें तो पेपर जो है, पेपर वर्क जो भी है वो अपने पार्टनर के नाम पे होना चाहिए, अगर shani की स्थिति इस केस में खराब हो जाती है तो।
क्लियर? यहां से वो नजर डाल रहे हैं आपके कर्म क्षेत्र को, तो कर्म क्षेत्र जो भी रहेगा वो सूर्य संबंधी रॉयल रहेगा, उसमें चंद्रमा की नज़र डालना यानी रॉयल प्लस पोलाइट, ये दोनों चीज़ें आ रही हैं आपके स्टेटस में। क्लियर हो गया? अच्छा स्टेटस होने वाला है। अगर सूर्य की स्थिति भी अच्छी है तो बहुत बल मिलेगा। क्लियर हो गया? और इस घर के मालिक हैं, भाग्य स्थान का मालिक आपके माँ के घर में बैठा है, तो माँ कभी भी आपको लगे मेरा लक काम नहीं कर रहा है, डायरेक्टली अपनी माँ को प्रे करो, रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। ये इसके लिए सबसे बड़ी रेमेडी होगी। क्लियर हो गया? इस प्रकार की कोई भी kundli हो, मतलब आपको ये देखना है कि कोई भी ग्रह किससे संबंधित, जैसे भाग्य, ये ऐसा कोई भी हो, भाग्य भाव का स्वामी अगर माँ के घर में बैठा है तो ये उस पर्टिकुलर kundli के लिए रेमेडी है कि माँ की प्रे करो। इस भाव का मालिक मान लीजिए यहाँ बैठा है तो भाई your wife is very lucky, आपके भाग्य के लिए बहुत ज़्यादा मदद करेगी वो आपको भाग्यवान बनाने में। तो इस प्रकार की चीज़ें भी आपको कनेक्ट करके रखनी है। और ये और क्या बताता है कि जब कभी भी आप कोई इस प्रकार की लंबी यात्राएं करेंगे तो आपको आपके वाहन का सुख और बढ़ेगा। हो सकता है आपको आपकी प्रॉपर्टी में भी इजाफा हो। क्लियर हो गया? इस प्रकार की कोई भी लंबी यात्रा करते हैं, प्रॉपर्टी संबंधी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। क्लियर? और हम इसमें एक चीज़ और यहाँ से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि चंद्रमा यहाँ बैठे हैं तो नज़र डाल रहे हैं आपके दसवें भाव में। क्लियर हो गया? तो चंद्रमा है कहाँ पर? हृदय में। दसवां भाव क्या है आपका? जैसे ये आपका थाई है, आपका गोडा। क्लियर? तो अगर कोई भी प्लैनेट यहाँ पर एनिमिकल साइन में बैठे हों, एक दूसरे के शत्रु, तो कहता है भाई व्यक्ति का मन इसको लेकर परेशान ही रहेगा, इस अंग को लेकर भी। क्लियर हो गया? तो ये बात भी आपको आइडेंटिफाई करनी है क्योंकि चंद्रमा हमारे मन का कारक है। अभी मन कहाँ रहता है? ज़्यादातर ऐसे व्यक्तियों को मतलब जैसे हृदय का ध्यान, हृदय संबंधी परेशानियां, वो सब भी देख सकते हैं। ज़्यादातर जो उसका मन है वो इसी के आसपास ही रहता है, हृदय, क्योंकि चंद्रमा हृदय में विराजमान है और हृदय से यहाँ देख रहे हैं। अभी वो मित्र के स्थान में है, तो जो भी ऐसे व्यक्ति होते हैं तो वो अपने टखनों गोडों को लेकर बहुत ज़्यादा कह सकते हैं अच्छी स्थिति में है, लंबे समय तक काम करेगा। लेकिन अगर सूर्य की स्थिति खराब हो जाए तो क्या होगा? रिजल्टेंट इज नेगेटिव. लेकिन ये नज़र डालकर चीज़ को पॉजिटिव करने का प्रयास करता है। यानी चंद्रमा जल तत्व प्रधान है तो कोई भी इस प्रकार की जलीय औषधि आपको काफ़ी फायदा करती है। तो इस प्रकार के मेडिस-, मेडिसिनल रिसर्च जो होंगे उसको भी आगे चलकर आपको नज़र डालनी होगी। लेकिन आपको ये एक इमेज बनाकर ज़रूर चलनी है कि चंद्रमा किसका कारक है, कहाँ बैठा है, ये शरीर का कौन सा अंग रिप्रेजेंट करता है, ये जरूर ध्यान रखना है कि भाई चंद्रमा यहाँ बैठा है तो उसका जीवन भर उसका जो बॉडी के उस अंग के प्रति उसका आकर्षण ज़्यादा रहेगा। चंद्रमा यहाँ बैठा है तो उसका अपने इस इस रूप के प्रति आकर्षण बहुत रहेगा। क्लियर हो गया? और अगर जैसे यहाँ पर क्रूर ग्रह बैठे होते तो आप ना उस एरिया में कोई ना कोई कट का निशान या उसके रू उस जैसे मान लीजिए ये हमारे आपके जैसे ब्रीस्ट पार्ट को भी बताता है, स्तन पार्ट को भी बताता है, तो अगर यहाँ पर कोई क्रूर ग्रह आके बैठ जाते तो वहाँ कोई ना कोई कट का निशान भी देखा जा सकता है। क्लियर हो गया इस प्रकार से। और अगर सौम्य ग्रह बैठे हैं तो ये ये अन, इन अंगों का सौंदर्य देखने लायक होता है। क्लियर हो गया? तो ये सब चीज़ें भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं इन भावों से। कोई भी भाव, जैसे यहाँ बैठा है चंद्रमा, तो चंद्रमा क्या करेगा, आपकी वाणी में सौम्यता ले आएगा। लेकिन अगर यहाँ कोई क्रूर ग्रह बैठा है तो वाणी कर्कश हो जाएगी। इसी प्रकार से इसकी बात करें, ये क्या है, उदर। उदर में कोई तनातनी चल रही है, लड़ाई चल रही है, झगड़ा चल रहा है। या ये बात और, उत्तरदायी किस चीज के लिए, जैसे शुक्र किसके लिए उत्तरदायी है, shani किसके लिए उत्तरदायी है, सूर्य किसके लिए उत्तरदायी है, वो कहां आके बैठा है, ये भी इसको कनेक्ट कर। जैसे सूर्य है, सूर्य हमारे बोन्स के लिए भी जिम्मेदार, हड्डियों के लिए जिम्मेदार है। क्लियर हो गया? तो सूर्य अगर आ, हमारे इस भाव में बुरी स्थिति में है, ग्यारहवें भाव में, तो आपको हड्डियों में दिक्कत आएगी, जिसके कारण आपको आ, आ, मतलब हड्डी के कौन से पा, पार्ट में, पैरों वाले पार्ट में दिक्कत आएगी। क्लियर हो गया? तो इस प्रकार से भी चीज़ों को आपको कनेक्ट करके चलना है कि भाई कौन सा ग्रह पर्टिकुलर ब्लड का कारक है, कौन सा ग्रह पर्टिकुलर आपके आई साइड का कारक है, ये सब चीज़ें को भी आपको ध्यान रखना है। Now goes to next number fifth की बात कर लेते हैं, नंबर पाँच की बात कर लेते हैं। तो पांचवें नंबर पर मीन राशि है और मीन राशि में अब चंद्रमा आ गया, तो वृश्चिक लगन मीन राशि। देखो, अगर आपको कभी कोई व्यक्ति पूछता है कि वृश्चिक लगन और वृश्चिक राशि में से किस स्थिति में चंद्रमा अपने आप को थोड़ा ज़्यादा डिस्कम्फर्ट जोन में मानता है, याद रखिएगा वृश्चिक लगन में अपने आप को इतना डिस्कम्फर्ट नहीं मानता है जितना वृश्चिक राशि में मानता है। बहुत आर डिफरेंट. वृश्चिक लगन का मतलब ये नहीं कि चंद्रमा यहां बैठना ही पड़ेगा उसको, लेकिन अगर वृश्चिक राशि है तो चंद्रमा को वहां बैठना पड़ेगा जहां उसको ज्यादा पसंद नहीं है, वो नीच का मानता अपने आप को। तो दोनों में फर्क हो जाएगा फिर, वृश्चिक लगन में और वृश्चिक राशि में से वृश्चिक राशि को थोड़ा ज्यादा डिस्कम्फर्ट जोन में माना जाता है मन को लेकर। हाँ, अभी वृश्चिक लगन है और मीन राशि है। मीन राशि भी जलीय गुण प्रधान है, बृहस्पति का ब्राह्मण वर्ण है ये। मैंने इन्हीं वीडियो के इन बिटवीन वर्णों के बारे में भी और गणों के बारे में भी आपको कई जानकारियां दी, तो मैं ये चाहूँगा कि आप कोई भी वीडियो स्किप ना करें, नहीं तो आपको एक बहुत बड़ा पोर्शन आपका लॉस हो जाएगा और फिर आपको जब कनेक्ट करना चाहेंगे तो दिक्कत आएगी, बिकॉज ऐसा संभव नहीं कि हम सारी बातें हर वीडियो में रिपीट करें। तो जब जब कोई विशेष बात याद आती है या ऐसी कोई बात ज़रूरी लगती है तो उस वीडियो में हम कवर कर देते हैं। तो इसलिए कोशिश करें कि आप सिलसिलेवार ढंग से शुरू से लेके एंड तक सारी वीडियो देखें, ताकि आपको ये समझने में बिल्कुल भी दिक्कत ना आए कि वृश्चिक राशि क्या है, वृश्चिक लगन क्या है और उस पर्टिकुलर राशि का वर्ण क्या है, उस पर्टिकुलर व्यक्तित्व का गण क्या है, देवगण, मनुष्यगण, राक्षसगण। बहुत अच्छा होता है राक्षसगण भी। इनफैक्ट आज के समय में जितने भी आ, मशीनों के जानकार हैं, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर एक्सपर्ट हैं, वो ज़्यादा अच्छे होंगे यदि उनका गण राक्षस होगा। तो वो सब चीज़ें भी हमने डिस्कस की हुई है इन बिटवीन और हम आगे भी डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो स्किप ना करें, अदरवाइज आपको कोई ज़रूरी बात इन बिटवीन बोली गई है समझ में नहीं आएगी। ठीक हो गया। तो मीन राशि में चंद्रमा विराजमान है। तो अभी क्या है, ये एक व्यक्ति मंगल और बृहस्पति को लेकर चलेगा। जीवन के दो महत्वपूर्ण जो उसके ग्रह हैं वो मंगल और बृहस्पति। बृहस्पति बहुत समझदार है, तो दुनिया उसको जानती है ज़्यादातर वो बुद्धिमानी के लिए। अब ये याद रखना है कि बृहस्पति का ये थोड़ा सा रोमांटिक फेस कह लें या जो कह लें हम आ, राजमहल के कठिन नियमों को जो नहीं मानता है वो रूप है। बिकॉज आपको पता है मीन राशि किसकी फेवरेट राशि है, शुक्र की। तो इसलिए थोड़ा सा आपको उन इनपुट शुक्र का भी जोड़ना है। जब कभी भी आप मीन राशि की बात करेंगे तो ये भी याद रखिएगा कि मीन राशि में शुक्र एक्सेल्ड करता है, शुक्र को बहुत अच्छा लगता है और ये कालपुरुष की कुंडली में बारहवां भाव भी है। तो वो थोड़ा सा ध्यान रखना कि मीन राशि वाले थोड़े से एज कंपेयर टू धनु राशि ये थोड़े से ज़्यादा रोमांटिक कहे जा सकते हैं, या ये कह सकते हैं कि नियमावली को कठोर होने के बजाय सॉफ्ट रखना ज़्यादा पसंद करते हैं। ठीक है, और इसमें कोई दो राय नहीं कि तपस्वी होते हैं ये लोग। तप की बात करें तो ये बहुत आगे तक जा सकते हैं। यहाँ से नज़र डाल रहा है ये आय भाव में, तो ऐसे व्यक्ति की आय के साधन बढ़ते हैं और आय के साधन बढ़ने में स्पेशली उसकी एजुकेशन बड़ी हेल्पफुल होती है, बिकॉज ये एक तो बृहस्पति का घर है, दूसरा चंद्रमा यहाँ बैठकर ग्यारहवें भाव को देख रहे हैं। संतान उत्पत्ति के बाद आपको आय जरूर बढ़ेगी, ठीक है, संतान जरूर होगी। और ऐसे व्यक्ति का रोमांटिक जो क्या बोलते हैं रोमांस, रोमांस भी चलता है। क्लियर हो गया? क्योंकि मीन राशि देखिए जो शुक्र की नीतियां हैं, अगर आप पढ़ें, शुक्र जो है वो डेमन गुरु कहे जाते हैं, राक्षसों के गुरु कहे जाते हैं और राजसी प्रवृत्ति के। लेकिन अगर आप थोड़ा और डिटेल जानेंगे कि ये सब नीतियों के स्थापना किसने की थी? वो की थी बृहस्पति ने। बृहस्पति ने इनका निर्माण किया ताकि ये संसार में ये डायमंड्स यहीं फंसे रहें, यहां आने का प्रयास ना करें। क्लियर होगा? तो ये ध्यान रखिएगा, बेशक से शुक्र इनको लागू करवाते हों, लेकिन रचा हुआ किसका है? ये बृहस्पति का। बहुत बहुत समझदार है बृहस्पति। क्लियर हो गया? तो इन्होंने एक ऐसा शास्त्र की रचना कर दी ताकि ये माया में उलझे रहें और जो दैवीय गुण प्रवृत्ति वाले लोग उनको परेशान ना करें। तो ये एक प्रकार से राशि के स्वभाव को भी जरूर पढ़ना है, अदरवाइज नहीं आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे। और भाग्य स्थान का मालिक आपके संतान भाव में बैठा है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में। जब कभी भी आप बात करेंगे अपने भाग्य की, तो आपके संतान होने के बाद आपका भाग्य और बढ़ेगा, प्रबल होगा। और क्या बता रहे हैं, आपका ट्राइन हाउस कनेक्ट कर रहे हैं, लक्ष्मी त्रिकोण हाउसेस, जैसे एक पाँच नौ किसी भी तरह से, जैसे मान लीजिए इसका मालिक यहाँ बैठ जाए, इसका मालिक यहाँ बैठ जाए, वेरी वेरी गुड, क्लियर हो गया। तो अभी क्या हो रहा है, आ, इसका मालिक यहाँ बैठा, नौवें भाव का स्वामी पांचवें भाव में, यानी एक प्रकार के लक्ष्मी हाउसेस कहे जाते हैं। तो अगर ये परिवर्तन भी होता है तो भी बहुत ऑस्पिशियस होता है, बड़ा ज़्यादा अच्छा माना जाता है। क्लियर हो गया। तो अगर यहाँ पर बृहस्पति बैठ जाए तो बल्ले बल्ले हो जाएगी, मतलब इस व्यक्ति को फिर कुछ नहीं, सब कुछ बना बना मिलेगा, because ट्राइन हाउसेस के मालिक परिवर्तन राजयोग दे रहे हैं। बहुत बढ़िया, क्लियर हो गया। वैसे भी इन घरों में कोई फल मिलता है बिना एफर्ट के, बिना कुछ ज़्यादा एफर्ट के ही उसको एजुकेशनल गेन, संतान उत्पत्ति के लिए उसको कभी भी नहीं सोचना पड़ेगा। क्लियर हो गया। ये और प्लस हो जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी दे देगा अगर कहीं बृहस्पति आ जाए तो। क्लियर हो गया। तो ट्राइन हाउसेज मैंने बोला kundli में वैसे सबसे इंपॉर्टेंट केंद्र हाउसेज होते हैं, एक चार सात दस। इसके बाद इनको विष्णु हाउसेज कहा जाता है, इसके बाद लक्ष्मी हाउसेज एक पाँच नौ। देख रहे हैं एक कितना महान है, पहला भाव केंद्रा हाउसेज भी है, त्रिकोण हाउसेज भी है, लग्न तो फिर है ही है। तो यहां इसका मजबूत होना तो पूरी kundli को साध लेता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। चंद्रमा अच्छी डिग्री पे अगर यहाँ है तो बहुत बहुत अच्छा है। क्लियर हो गया। और स्पेशली किस पॉइंट के लिए अच्छा है, इस भाग से रिलेटेड अच्छा है। नाउ अब चंद्रमा मां का कारक भी है और अपने भाव के कारक से दूसरे नंबर पे बैठा हुआ है। याद रखिए इस भाव का कारक है अपने, तो इसको कनेक्ट कीजिए। देखिए मां भाव का कारक दूसरे भाव में बैठा है, तो मतलब क्या है, आ, इसको मां एजुकेशनल सर्टिफिकेशन में बड़ी मदद करेगी। और दूसरा नंबर क्या होता है, रिसोर्सेज, धन भाव। तो ये भी कह सकते हैं कि मां इसके एजुकेशनल बेनिफिट के लिए भी रेस्पॉन्सिबल होगी, बिकॉज एजुकेशनल यहां से वो बेनिफिट या लाभ भाव में देख रहे हैं, और दो नंबर है, दो नंबर यानी आपका धन, तो इनको कनेक्ट करना आपस में। तो ये भी ध्यान रखना है कि कोई भाव के लिए जो रिस्पॉन्सिबल ग्रह है वो अपने से कितने पर बैठा हुआ है। अगर अच्छी स्थिति में है तो जितने नंबर पे बैठा है उस पर्टिकुलर चीज को पॉजिटिवली एक्टिव कर दो, गलत घर में बैठा है तो उस पर्टिकुलर नंबर की नेगेटिव चीज को एक्टिव कर दो। हर बार आठ नंबर पे बैठना गलत नहीं होता है। आठ नंबर पर कोई अगर एक्सेल्ड कर रहा है या स्वग्रही होकर बैठा है तो आठ संबंधित पॉजिटिव यानी लंबी आयु और साधनाओं की पूर्ति, जो साधना आप करेंगे वो अपने आप को जानने में मदद मिलेगी, ससुराल पक्ष अच्छा होगा, बीमा से मदद होगी, किसी की मृत्यु से आपको फायदा होगा, इस प्रकार की चीजें भी हम देखते हैं। अब हम चलते हैं वृश्चिक लग्न के छठे भाव में। अगर हम आए तो छठे भाव में आने पर हमें किस प्रकार का ये फायदा या नुकसान देते हैं। वृश्चिक लगन मेष राशि, क्लियर। अब अगेन दोनों ही ग्रह आ रहे हैं, मंगल मंगल। वृश्चिक लगन का स्वामी मंगल, मेष राशि का भी स्वामी मंगल। अब अगर मंगल अच्छी स्थिति में है, देखो लग्नाधिपति और राशि अधिपति एक होने का बहुत फायदा भी है, लेकिन ये बहुत बड़ा नुकसान भी करवा सकता है। अगर मंगल की स्थिति बिगड़ी तो फिर संभालना किसी के बस का नहीं हो पाएगा, बिकॉज दोनों के लिए तो मंगल रिस्पॉन्सिबल थे और मंगल ही बिगड़ गए। तो ये ध्यान रखिएगा, लग्नाधिपति और राशि अधिपति एक होना बहुत बहुत शुभ होता है, लेकिन कब? लेकिन तब अच्छा होगा जब वो अच्छी स्थिति में हो। बुरा होने पर दोनों को ही डुबो देगा, वो राशि को भी डुबो देगा, लग्न को भी डुबो देगा। तो अब देखिए मंगल अगर अच्छी स्थिति में है, एक्सेल्ड कर रहे हैं यहाँ पर, तो फिर बहुत बढ़िया है। लेकिन अगर मंगल कहीं नीच के होके कर्क राशि में चले जाएं तो फिर ये दोनों हाउस को डिस्टर्ब कर देंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। हम ये भी जानेंगे आगे चलकर धीरे धीरे कि कर्क के जो स्वामी हैं वो चंद्रमा हैं, तो मंगल चंद्रमा की राशि में जाकर नीच के क्यों हो जाते हैं, जबकि चंद्रमा को तो मित्र समझते हैं। तो ना एक राशि का अपना एक स्वभाव भी होता है, तो मंगल को वो स्वभाव बिल्कुल पसंद नहीं है। इस ये राशि बड़ी प्रोटेक्टेड सी रहती है, मतलब ज़्यादा रिस्क ना लेना वाली, क्योंकि कालपुरुष की kundli में कौन सा भाव है? चौथा भाव, घर, किचन, इस प्रकार की कुछ चीज़ें, महिला।
और मंगल को उस जगह पर बहुत ज़्यादा चीज़ें पसंद नहीं है। हाँ, जैसे अगर चंद्रमा स्वयं भी यहां बैठ जाए तो फिर मंगल नीच भंग कर देता है, नीच भंग जिसको बोलते हैं, नीच भंग राजयोग। और अगर ये नीच भंग टूटता है केंद्र हाउसेज में, then it is very very good. याद रखिएगा नीच भंग कई होते हैं, लेकिन नीच भंग के अंतर अलग अलग होते हैं। जैसे नीच भंग किसी का केंद्रा में टूट रहा है, जैसे कोई ग्रह, मान लीजिए, ये एग्जाम्पल उदाहरण देकर आपको बताते हैं। हाँ, जैसे मान लीजिए कोई नीच का बैठा है मंगल यहाँ, और यहाँ पर नीच का बैठा है बृहस्पति, ठीक है, आमने सामने नीच के हैं वो। अब इसका नीच भंग कौन करेगा? इसका नीच भंग करेगा चंद्रमा, ठीक है। तो चंद्रमा यहां पर बैठ गया, इसका नीच भंग कौन करेगा? shani. shani यहां बैठ गया, और नीच भंग तो हो रहा है, और इसमें देखने वाली बात क्या है, बृहस्पति की जो नजर है वो उच्च की है, मंगल की जो नजर है उच्च की है, इज वेरी वेरी पावरफुल. एक तो यहां नीच भंग हो गया, यहां पर अभी वो बढ़िया काम करेगा, नॉर्मल से भी बढ़िया काम करेगा। दूसरा, ये यहां जो नजर मार रहा है इसकी शक्ति बढ़ा रहा है, मतलब ये एक ऐसा बैलेंस हो गया कि इसकी शक्ति को पूरी जान लगाकर बढ़ा रहा है और ये इस शक्ति को बढ़ा रहा है, तो ये उच्च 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 होते ही जाएंगे। तो और, और ये हाउसेस अगर चार और दस कहीं केंद्र में इस प्रकार के कॉम्बिनेशन आ जाए तो बहुत पावरफुल हो जाएगा फिर ऐसी kundli को। तो याद रखिएगा, कोई बार बार कह रहा है कि केंद्रा केंद्रा, कहते हैं क्या केंद्रा केंद्रा, केंद्र का क्या अर्थ है? देखिए सीधा अर्थ बताऊं आपको, एक सौ की सौ बात की एक बात बताऊं, किसी भी kundli का इंपैक्ट समाज के बड़े हिस्से में आप चाहते हैं तो उस ग्रह को केंद्र में आना ही पड़ेगा, डेट सेट, बस और कुछ नहीं है। अगर आप बुरा इंपैक्ट भी देखना चाहते हैं समाज के बहुत बड़े हिस्से में कि भाई आ, इस ये व्यक्तित्व के अंदर कुछ नेगेटिव प्रवृत्तियां हैं तो कुछ ऐसा समाज के बड़े हिस्से को प्रभावित कर पाएगा, तो केंद्र हाउसेज में अगर बुरा इंपैक्ट भी उसके कारण दिख रहा है तो वो कर पाएगा। तो केंद्र हाउसेज का इंपैक्ट काफी बड़ा होता है। क्लियर हो गया? और जैसे मान लीजिए कहीं ये सब ग्रह आपको कोई योग दे रहे हैं तो ठीक है, कहते भाई योग तो दे रहे हैं वो, लेकिन ये ग्रह ऐसे हैं आपको एक नाइन टू फाइव की जॉब दिलाने में सक्षम है, एक प्रॉफिटेबल लाइफ देने में सक्षम है, लेकिन बहुत एफर्ट के बाद उसका रिजल्ट दिलाने में सक्षम और उसके बाद उस बहुत बड़े दायरे में उसका प्रभाव, ये वो घर हैं जिनको विष्णु हाउसेस कहा जाता है। और बना बनाया सब कुछ वो ये है लक्ष्मी हाउसेस। क्लियर?
तो चंद्रमा यहाँ बैठकर क्या कर सकता है, देखिए इस घर, इस व्यक्तित्व, जो भी ये व्यक्ति होंगे, इनके शत्रु जो हैं वो इनसे भयभीत रहते होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन चंद्रमा को यहाँ नहीं बैठना चाहिए था, भयभीत तो वे वैसे भी रहते इस लगन के लिए, क्योंकि चंद्रमा का मतलब आपका मन, अब आपका मन इस चीज को लेकर चिंता में रहता है, क्योंकि छठा भाव चंद्रमा के लिए कोई अच्छी लोकेशन नहीं है। रिपु भाव है, या कह सकते हैं आपको रोग स्थान है, ठीक है। हालांकि इससे हम कंपटीशन एग्जाम क्लियरेंस भी देखते हैं, जैसे मंगल की स्थिति बहुत अच्छी है और मंगल का संबंध आपके रोजगार यानी स्टेटस और आपके आय भाव से है, तो ऐसे व्यक्ति को कोई ना कोई एंट्रेंस के बाद आय के साधन बढ़ते हैं या जॉब मिलती है, ठीक है। लेकिन चंद्रमा क्योंकि यहां बैठे तो जीवन भर आदमी इसी को लेकर टेंशन में रहेगा, कंपटीशन, या अगर मंगल खराब स्थिति में है तो अनावश्यक झगड़े। क्लियर हो गया। चंद्रमा की डिग्री भी कम है तो झगड़ों से भयंकर नुकसान। अब ये व्यक्ति अपने उस पर्टिकुलर अंग को लेकर भी बड़ा सोचनीय रहता है, किडनी संबंधित विकार हो सकते हैं उसको, ठीक है। और किडनी आपको पता है चंद्रमा बैठा है तो आ, अगर चंद्रमा की स्थिति खराब हुई या मंगल की स्थिति खराब, तो फिर उसको जलीय संबंधी विकार होंगे, किडनी में पानी भर गया, कुछ इस प्रकार की दिक्कतें भी आ सकती हैं। लेकिन एक बात याद रखनी है, जो प्लस पॉइंट है वो क्या है, मंगल चंद्रमा का मित्र है और चंद्रमा को मंगल की ये वाली राशि इतनी ज़्यादा मतलब हेट नहीं, मतलब लव नहीं करता तो हेट भी नहीं करता इस राशि से, मेष राशि से। तो इसलिए ओवरऑल जो रिजल्ट रहेगा, यानी बीमारी तो है लेकिन बीमारी से सच में कष्ट होगा वो तो आठवां भाव तय करता है। वह जैसे किसी को डायबिटिक है, कुछ नहीं होता, डायबिटिक चल रहा है उसका, किडनी में दिक्कत है, कुछ नहीं है, चल रहा है जीवन। तो वो इस घर से देखना पड़ेगा कि क्या इसका रिजल्ट उसकी बॉडी में सच में बुरा देखने को आ रहा है कि नहीं आ रहा है। छह भाव खराब होने पर यह तय हो जाता है कि व्यक्ति बीमार है, लेकिन आठवां भाव अगर खराब है तो उस बीमारी का उस पर असर होगा। आठवां भाव खराब नहीं है तो बीमारी का असर नहीं होगा। यहां से वो नजर डाल रहे हैं बारहवें भाव में, तो बारहवां भाव क्या है? दूर दूर संबंधी यात्राएं, विदेशियों से ताल्लुक। तो चाहे व्यक्ति स्वयं ना विदेश जाए लेकिन उनके ताल्लुक, कम्युनिकेशन बना रहता है। और बारहवां भाव हमारे मोक्ष रिसर्च को भी बताता है, बारहवां भाव हमारे व्यय भाव को भी बताता है। तो ऐसा व्यक्ति व्यय भी करता है, किससे संबंधित व्यय करता है? शुक्र संबंधी व्यय, यानी स्त्री, क्योंकि देखिए ये भी इसके स्त्री का भाव है और इसके लिए शुक्र इसका मालिक है, इसका भी शुक्र मालिक है, तो कोई इस प्रकार के हो सकता है पत्नी के लिए कुछ अनावश्यक खर्चे वो व्यक्ति करता हो।
शुक्र की अगर स्थिति खराब हो जाती है तो उन कष्टों से फिर पीड़ा होती है। अगर शुक्र की स्थिति अच्छी है तो खर्चे अच्छे होंगे, उनसे पीड़ा नहीं होगी। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है इस चीज़ का कि किस प्रकार से हम चीज़ों को जान सकते हैं। मेष राशि वृश्चिक लगन वाले पर्सनालिटी बहुत एग्रेसिव होते हैं। इनको शांत करने के लिए इनकी जो भार्य हैं वो ही शांत कर सकती हैं, बशर्ते उनका शुक्र अच्छा हो तो। क्योंकि मेष मतलब वृश्चिक लगन में साफ साफ कह रहे हैं पार्टनर का जो वो है वो शुक्र अच्छा, क्योंकि शुक्र रिस्पॉन्सिबल है, हालांकि सभी पार्टनर के लिए शुक्र रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन इस व्यक्तित्व को शांत रखने के लिए शुक्र बहुत अच्छा बली होना चाहिए, तो उसको शांत रख सकता है, अदरवाइज वो मन से बहुत बेचैन रहता है। क्लियर होगा? तो ये भी आप समझ सकते हैं कि इस अंग से ही उसकी पीड़ा मिट सकती है। इसको भी आप थोड़ा अगर और हाई लेवल पर लेकर जाते हैं तो और आगे हम इसकी चर्चा करेंगे। फिर हम चलते हैं, अगर हमारा चंद्रमा सातवें भाव में आ जाता है तो किस प्रकार के फल हमें देखने को मिलेंगे। क्लियर हो गया? वृश्चिक लगन के सातवें भाव में, यहां से गिनते हैं एंटी क्लॉकवाइज, एक दो तीन चार पांच छह सात। सातवां भाव किसका है? सातवां भाव हमारे पार्टनर का है, पति या पत्नी का। सातवां भाव हमारे बिजनेस का, व्यापार का है। सातवां भाव हमारी डिजायर, हमारी डिजायर उसका है। अब चंद्रमा यहाँ एक्सेल्ड पोजीशन में होते हैं, यानी बहुत बली हो जाते हैं। तो देखिए, भाग्य स्थान का मालिक पत्नी भाव में बैठा है उच्च का होकर, तो पत्नी बहुत भाग्यशाली होगी इसके लिए, तो पत्नी ही इसके लिए भाग्य रेमेडी का काम करेगी। और एक बात और दर्शाती है कि चंद्रमा की स्थिति अच्छी है अगर, तो इस व्यक्ति का माँ माँ का स्टेटस बहुत अच्छा होगा, और क्योंकि वो पत्नी भाव में बैठा है तो कहीं ना कहीं माँ और पत्नी के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग अच्छी रहेगी। अब आपके लिए वो माँ मतलब कैसा काम कर रही है वो इस भाव से देखा जाएगा। माँ की स्थिति अच्छी है, लेकिन वो माँ आपको अच्छा मान रही है नहीं मान रही है, आप उनको अच्छा मान रहे हैं नहीं मान रहे, वो यहाँ से देखा जाएगा। चौथा भाव अगर मजबूत स्थिति में है तो माँ भी बहुत अच्छे स्टेटस में है और वो आपके साथ पूरे कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं। याद रखिएगा, मैंने माँ की बात क्यों ली अभी, क्योंकि चंद्रमा माँ के लिए उत्तरदायी है और बैठा है सातवें भाव में, ठीक है, और भाग्य भाव का स्वामी भी है इस kundli में चंद्रमा, और वो पत्नी भाव में बैठा है तो भाग्य स्थान भी मजबूत करेगा वो यहाँ। क्लियर? अब उस पहले केस में क्या था, भाग्य स्थान का मालिक चंद्रमा यहां बैठा था, तो चंद्रमा अपने आप को पीड़ित मान रहा था। ये भी कह सकते हैं कि कोई रिसर्च लेवल का काम अगर वो इससे संबंधित करता तो उसको फायदा हो सकता था, लेकिन शर्त थी मंगल भी अच्छी स्थिति में हो। क्लियर होगा? तो ये बात भी हमें ध्यान रखनी है, क्योंकि ये एक्सेल्ड पोजीशन में नहीं था, बट यहाँ ऑलरेडी ये डिक्लेयर हो चुका है कि वो एक्सेल्ड है, यहाँ बहुत उच्च का है, एक्साइटेड स्टेट में है। तो पत्नी आने के बाद अपने भाग्य को बढ़ता देखेगा वो। पत्नी आने के बाद लाजमी है खर्चा भी बढ़ेगा उसका, ठीक है, क्योंकि वो इस भाव को एक्टिव कर रहा है, तो जिसमें वो एक्सेल्ड होता है उसकी चीज़ों को भी बढ़ाता है। शुक्र का है ये, इसको बढ़ाएगा, ये भी शुक्र का है, इसको भी बढ़ाएगा, ठीक है। और शादी के बाद आपकी पर्सनैलिटी भी, हाँ, लेकिन इसमें एक ध्यान रखना है, पर्सनैलिटी इंप्रूव होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन चंद्रमा आपको मेंटली टॉर्चर कर सकता है। हो सकता है आप अपनी पत्नी के बारे में विचार करते करते टेंशन में रहें, यार वो तो ज़्यादा खूबसूरत है, मैं उसके लायक का नहीं हूँ, इसी बात को लेकर आप शायद परेशान रहें। क्लियर होगा? क्योंकि चंद्रमा की जो नज़र है वो नीच की है। तो चलो अपने आप को नो डाउट अपनी पर्सनैलिटी को मेंटेन करने का पूरा प्रयास करेंगे आप, बट फिर भी उसके कंपेयर में आप अपने आप को कम आंकने लग जाएंगे, क्योंकि यहाँ उच्च के हैं वहाँ नीच के हैं वो। नाउ अब हम बात कर लेते हैं, अगर चंद्रमा हमारी वृश्चिक लगन की kundli में नवे भाव में, नॉट नव, आठवें भाव में चले जाते हैं तो किस प्रकार का रिजल्ट हमें यहाँ देखने को मिलता है। यहाँ से गिनते हैं एंटी क्लॉकवाइज, तो ये आते हैं नौवां स्थान। अब नौवां स्थान किसका है? आ, यार, अभी भी मैं नौवां कह रहा हूँ, सॉरी, क्षमा कीजिएगा मुझे। आठवां भाव, आठवां भाव हमारे मृत्यु या इसको आयु भी कह सकते हैं आप। भाई अगर खराब है तो मृत्यु जल्दी होगी, अच्छा है तो आयु अच्छी होगी। और आठवां भाव हमारे धर्म अर्थ काम मोक्ष, धर्म अर्थ काम मोक्ष, धर्म अर्थ काम मोक्ष, दूसरा मोक्ष हाउस है, तो उसके बारे में इंटरेस्ट, हमारे बारे में जो चीज़ें हम समाज से छुपाना चाहते हैं वो आठवां भाव है। तो किस प्रकार की बातें छुपाना चाहता है वो यहां से देखते हैं। और कुछ ऐसी बातें जो मेरे बारे में मेरे सा, साथ वाले जानते हैं वो मुझे नहीं बताते, वो बारहवें भाव से। याद रखिए, आपके बारे में जो सीक्रेट आप समाज से छुपाते हैं वो आठवां भाव। आपके बारे में जो सीक्रेट आपके साथ वाले आपको नहीं बताते वो बारहवां भाव। ठीक है, तो जैसे चंद्रमा यहां बैठा है तो इन चीजों को लेकर आप बड़े सेंसिटिव होते हैं।
इन विचारों को लेकर। अब मिथुन राशि है, वृश्चिक लगन है, तो मिथुन राशि बेमतलब का झगड़ा नहीं करेगा किसी भी व्यक्ति से। और मैंने पहले ही बताया मिथुन राशि बुध का रोमांटिक फेज है, क्लियर हो गया। और रोमांटिक फेज कहाँ जाके एक्टिव हो रहा है? आठवें भाव में। तो मैंने बोला इस अंग को लेकर ये बहुत रोमांस शो करेंगे, चंद्रमा बैठा ही उसी अंग में है, आपके सेक्स ऑर्गन की प्रति आकर्षण बहुत अधिक होगा, क्लियर है। और अगर बुध की स्थिति खराब है तो इस कारण से कई बार अपयश भी उठाना पड़ता है इस पार्ट को लेकर। अब यहां से वो नजर डाल रहे हैं आपके कुटुंब स्थान में, कैसा रहेगा कुटुंब स्थान? कुटुंब स्थान में जो भी लोग हैं वो बृहस्पति का इंटेलिजेंट और क्षत्रिय गुण नजर आता है। आपका धन भाव भी सदा हुआ सात्विक रहेगा। वहां चंद्रमा कहाँ बैठे हुए हैं? ससुराल पक्ष से चंद्रमा आपके धन भाव को स्ट्रांग भी कर रहे हैं, तो ससुराल पक्ष से भी कुछ ना कुछ गेन आपको मिलेगा, ठीक है। वाणी में भी सौम्यता लाएगा यहां से वो, हालांकि बैठा जहां है इस घर को ज्यादा मजबूत करता है। और ये भी बात देखी जाती है कि जिस घर में बैठा होता है उस घर की चीजों को इसके थ्रू ट्रांसफर किया जाता है यहां पर, क्लियर हो गया। तो यहां पे एक, एक बात और ध्यान रख सकते हैं कि, कि इस धन को ले जाने के लिए चंद्रमा जिम्मेदार। चंद्रमा कौन है? मां, मां जिम्मेदार है। लेकिन एक जो, जो नेगेटिव बात है वो ये है, आठवां भाव बेनिफिक प्लैनेट के लिए कोई अच्छी जगह नहीं है। अब दोनों ही एक सॉफ्ट नेचर्ड प्लैनेट है इस भाव में, तो कष्टों से जो निपटने का आपका तरीका है वो बड़ा ही सॉफ्ट है। पीड़ाओं को दूर करने का तरीका होता है एक तो एग्रेसिव तरीका, हालांकि ज्यादा एग्रेशन मांगता है आपका सिक्स्थ हाउस, थर्ड हाउस भी ज्यादा पराक्रमी होना चाहिए, सिक्स्थ हाउस भी, बट स्टिल ये बेनिफिक के लिए कोई ज्यादा अच्छा नहीं माना जाएगा। तो यहां पर अगर कोई मैलेफिक नंबर होता तो ज्यादा अच्छा होता, क्लियर। जैसे कोई क्रूर नंबर होता आठ नंबर तो ज्यादा अच्छा होता, एक नंबर, तीन नंबर अगेन सॉफ्ट नेचर तो है। बुध का आपको पता है नेचर जो है वो डिसाइडेड नहीं है, बहुत बहुत ज्यादा एडजस्टेबल है, जिसके साथ बैठता है वैसे ही एडजस्ट कर लेता है। जैसे सूर्य के साथ बैठा तो सूर्य जैसा क्रूर हो जाएगा, मैंने पापी नहीं बोला, मैंने क्रूर बोला है। और अगर बुध बृहस्पति जैसे लोभी में बैठा हुआ है या शुक्र जैसी लोभी में बैठा हुआ है तो सौम्य हो जाएगा। लेकिन यहां पर कष्टों का निवारण करने के लिए उसको थोड़ा एग्रेसिव होना चाहिए।
क्लियर? अब चंद्रमा में बैठा है तो आदमी का पूरा जीवन इसी के तरफ रहेगा। कहते हैं एजुकेशन है, एजुकेशन में भी कौन सी एजुकेशन की तरफ इंटरेस्ट रहेगा? अकल्ट, तंत्र। और क्योंकि इस तंत्र में किसका इंग्रेडिएंट ऐड हो रहा है? रोमैन रोमांस का। ये एक राजकुमार है मरकरी बुध, और मिथुन स्टेट स्टेट में वो रोमांटिक हो जाता है काफ़ी, तो ये ध्यान रखना है। और अपने भाव से बारहवें भाव में बैठे हैं मृत्यु स्थान में, तो ऐसे व्यक्ति कोई इस प्रकार की साधना करते हैं तो भाग्य बढ़ता है। वैसे ऐसे व्यक्तियों को, वैसे मेडिटेशन तो सबको ही करना चाहिए, इन लोगों के लिए विशेष तौर पर जिसका भी चंद्रमा आठवें भाव में हो, ऐसे व्यक्तियों को जरूर समय देना चाहिए मेडिटेशन में। दोनों का लिंक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कर रहे हैं। भाग्य का डायरेक्ट संबंध आपके अकल्ट से है, साधना से है। सूर्य और चंद्रमा दोनों ही यहां हो तो इसको बोलते हैं हठ योग, उसका सार्थक हो जाता है। क्लियर? तो इस प्रकार से भी हम चीज़ों को कनेक्ट करके देख सकते हैं। वैसे भी अपने से बारह का मतलब अगेन पुष्टि हो रही है, भाग्य की आठ नंबर से कनेक्शन का काम कौन कर रहा है? बारह नंबर। मोक्ष पर मोक्ष, बड़ा ही उस उस पोर्शन के लिए बहुत अच्छा होगा। तो जीवन का जो जब अंतिम पड़ाव आएगा तो ऐसे व्यक्ति बड़े अपने आप को कूल महसूस करते हैं, शांत महसूस करते हैं, काम महसूस करते हैं कि यार मैंने जीवन में सच में ईश्वरीय ध्यान लगाने में मैं सार्थक रहा। शुरुआत में मुझे ऐसा लगा नहीं यार मुझे गेन पर ध्यान देना चाहिए था, लेकिन जब सच में, क्योंकि हम सबका फाइनल डेस्टिनेशन क्या है? मोक्षा। तो संसार में माया में हमने फंसा रखा है यहाँ वो ये कर वो कर वो, लेकिन हम सब सिक्सटी प्लस होने के बाद सब बराबर हो, सब सब वृद्ध व्यक्ति साठ प्लस होने के बाद एक जैसे लगते हैं, चाहे कोई अरबपति हो, करोड़पति हो, रोडपति हो, कुछ भी हो, सब उसी की चिंता में लग जाते हैं, यार अब तो पैकिंग कर लो, जाना है, बुलावा आने वाला है। तो जिस रोडपति ने भी ईश्वर को अच्छे से भज रखा है, जिसने अपने उस एट्थ हाउस को, बारह हाउस को, फोर्थ हाउस को स्ट्रॉन्ग किया हुआ है, यानी मोक्ष हाउस उसको, वो अपने आप को बड़ा अच्छा महसूस करते हैं, यार मैंने तो बहुत कुछ चीज़ें जिंदगी का मकसद मैंने सार्थक कर लिया। तो आपको लोग ये ध्यान रखना चाहिए कि एट्थ, फोर, एट्थ और ट्वेल्व हाउसेस को हमेशा एक्टिव रखिए, क्योंकि टिकट कभी भी कट सकता है, बुलावा कभी भी आ सकता है। तब आपको बड़ा दुख होगा कि हम सिर्फ आय भाव को ही देखकर लगे रहे, हम दूसरे भाव को ही देखते रहे। नेक्स्ट, चंद्रमा आ गए अब हमारे kundli के नवम भाव में। नौवा भाव किसका होता है? नौवा भाव हमारे भाग्य का है, पिता का है, हमारी धार्मिक चर्चाओं का है, पीएचडी हायर रिसर्च का है, तो ऐसे व्यक्ति को ये बड़ी लंबी यात्राएं करवाएगा। चंद्रमा वैसे बड़ा चंचल है, लंबी यात्राएं करवाएगा, जैसे दिल्ली से चेन्नई हो सकता है वो एक एक महीने में ही जाते रहें, उनके सफ़र होते रहें। और ऐसा नहीं है कि उससे लॉस, उससे उल्टा फ़ायदा होगा। और अगर वो इस प्रकार से यात्राएं करता तो उसमें उसके भाई बहन भी इन्वॉल्व होंगे, क्योंकि वो यहाँ से बैठकर भाई बहन सिबलिंग्स को नज़र डालते हैं। ठीक है, और क्या बता रहा है, यहाँ पर बैठकर ये बताता है कि पिता के सब साथ संबंध आपके अच्छे होंगे, माँ उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगी, माँ स्वयं यहाँ बैठी है स्वग्रही होकर, यानी माँ ने अपने घर को पिता के घर में शिफ्ट कर लिया। इस प्रकार की चीज़ें यहाँ दिखाई दे रही हैं। और धर्म के लिए आप बड़े ही ज़्यादा ठंडे होंगे, ठंडे मतलब कूल होंगे इस चीज़ को लेकर, ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होंगे धर्म को लेकर। धर्म भाव में चंद्रमा विराजमान है और स्वग्रही होकर विराजमान है। ऐसे मतलब व्यक्ति व्यक्ति के नैतिक मूल्य बड़े अच्छे होते हैं। और वर्ण वैश्य ये बताता है कि बहुत एडजस्टेबल इस काम को लेकर, क्योंकि वैश्य की मुख्य प्रवृत्ति क्या है? चीजों का गठजोड़, सुख, वाहन सुख, वाहन इकट्ठा करना, बिल्डिंग जोड़ना, बेसिकली जोड़ना। अब वो धर्म को लेकर इस प्रकार के कोई अगर वेंचर चलाते हैं, कोई छोटा मोटा आश्रम बनाने का कोई ऐसा काम करते हैं, तो वो इसमें फलीभूत होते हैं, क्योंकि जीवन उनका इसी के इर्द गिर्द घूमेगा, तो वो इस प्रकार की कोई वेंचर जरूर चलाएंगे कि कोई ऐसी धार्मिक गतिविधि की जाए, कोई ऐसे एनजीओ चलाए जाए, लोगों की मदद की जाए। जल तत्व सेवा आप जरूर करेंगे, जल लोगों में बांटना, मीठा पानी बंटवाना, कुएं खुदवाना भी ऐसे लोग, धार्मिक का संबंध आ रहा है जल से। क्लियर हो गया। यहां से अपने से सातवें में नजर डाल रहे हैं, हालांकि मकर राशि है, उसका अगला फेज एग्रेसिव है, निचला फेज जल में रहता है, शांत है। तो ये बताता है भाई बहनों, बेशक से लंबे समय के बाद रहने पर आपको भाई बहनों के बीच में तनातनी नजर आती हो, लेकिन चंद्रमा की नज़र ये बताती है कि भाई मिलते हैं जब सब आपस में तो बड़े ही शांत होकर आपस में एक दूसरे का स्वागत करते हैं। चंद्रमा क्योंकि इन बिटवीन फेज बताता है, रिजल्टेंट तो shani के पास है, लेकिन इन बिटवीन कैसा रहेगा, चंद्रमा कह रहा है बढ़िया रहेगा। ठीक है, अब हम चलते हैं वृश्चिक लगन। अभी क्या था, वृश्चिक लगन और कर्क राशि, ठीक है, तो ओवरऑल बैलेंसिंग हो गया, नेचर हो गया था। वृश्चिक में गुस्सा था, कर्क में शांत था, तो दोनों मिलकर आपस में एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। अब हम आ रहे हैं वृश्चिक लगन सिंह राशि, वृश्चिक लगन यानी लगन का स्वामी मंगल, राशि का स्वामी सूर्य, सूर्य और मंगल, तो ये भी दोनों ही एक किंग और एक कमांडर, तो इनका ये मुख्य रूप से गुण होता है, किंग कमांडर वाला नेचर होता है इनका। पोलाइटनेस का मतलब पोलाइट तो हो सकते हैं, लेकिन कूल होना इनके लिए बड़ा मुश्किल होता है। बहुत ठंडा हो पाना यार चलो थोड़ा रोमांटिक हो पाना बड़ा मुश्किल होता है ऐसे व्यक्तियों के लिए। और ऐसे व्यक्तियों का जो स्टेटस है वो भी उसमें एक शाही चीज झलकती है। अगर सूर्य स्वयं यहाँ विराजमान है तो फिर अथॉरिटी से भी काफ़ी अच्छे संबंध होते हैं, गवर्नमेंट, क्लियर हो गया। अगर आठवां भाव भी मजबूत है, जैसे सूर्य नॉट आठवां भाव, छठा भाव, क्योंकि कंपटीशन से विजय होने के बाद जैसे सूर्य मेष में एक्सेल्ड करते हैं, तो अगर सूर्य यहाँ बैठते हैं, इस भाव का मालिक यहाँ बैठता है, तो कह रहा है कि भाई कहीं ना कहीं आपको अच्छी सर्विस दिलवाएगा, अच्छी गवर्नमेंट जॉब दिलवाने के पूरे पूरे आसार हैं इसमें, क्योंकि छठे भाव का मतलब कंपटीशन को ओवरकम करने के बाद आपको स्टेटस मिला है। तो मान लीजिए आपको लगता है कि नहीं यार मेरी गवर्नमेंट जॉब तो नहीं है, तभी भी अगर मान लीजिए आप कोई प्राइवेट सेक्टर में भी होंगे तो भी आपकी जो पद की गरिमा है, पद में जो आपकी पावर कह लो आप, वो किसी गवर्नमेंट अथॉरिटी से ज़्यादा ही होगी। क्लियर? सूर्य की स्थिति अच्छी होने पर, और क्योंकि मन का स्वामी भी वहीं रहता है, मैंने आपको ये भी बताया था किसी भी kundli को जब आप देखें तो क्रॉस चेक जरूर कीजिएगा कि चंद्रमा को आप लगन मानकर उसकी पुष्टि जरूर कीजिएगा। जैसे मान लीजिए इसको मिला क्या है स्टेटस, ये ये क्या मानता है स्टेटस को देखते हैं चंद्र kundli से। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दसवां नंबर आ रहा है शुक्र। अगर इस kundli में शुक्र की स्थिति अच्छी नहीं है, सूर्य की स्थिति अच्छी है, तो होगा क्या, इस व्यक्ति को स्टेटस तो बहुत अच्छा मिलेगा, लेकिन वो स्वयं इस चीज को अच्छा नहीं मानेगा और उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, उसकी वाइफ। कहता है मेरे जीवन में कुछ नहीं है, स्टेटस क्या है, कुछ भी नहीं है। और अगर लेकिन शुक्र भी अच्छा हुआ तो वो सच में इस चीज को महसूस करेगा कि my status is very very good. Clear हो गया? तो ये बात याद रखनी है, किसी भी मन के कारक ग्रह से यानी चंद्र kundli से जरूर इसको क्रॉस चेक करना है कि जो काम लगन kundli कह रही है कि उसकी पुष्टि चंद्र kundli कर रही है कि नहीं कर रही है। अगर उसकी पुष्टि हो जाती है तो 101% रिजल्ट आपको मिलेगा, समाज में भी मिलेगा और अपन आप तो महसूस करेंगे उसको। देखिए जैसे मान लीजिए मेरे पास कोई वैभव है, संसार मानता है, मैं नहीं मानता उस वैभव को, ये कुछ ये कोई वैभव है, इसका मतलब मेरा चंद्रमा चंद्र kundli से देखा है वो सटीक नहीं आ रहा है। दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। और अपने से दूसरे बैठे हुए हैं, भाग्य स्थान का मालिक कर्म क्षेत्र में बैठा, तो आपका जो पिता के साथ आपके संबंध हैं वो आपके स्टेटस में चार चांद लगाएंगे। हो सकता है आपके फादर रिस्पॉन्सिबल हों आपकी इस प्रकार के जॉब प्रोफाइल के लिए, और आपके जो भी आप यात्राएं करेंगे वो आपके जॉब प्रोफाइल को मदद करेगा, बढ़ाएगा, क्योंकि या, लंबी यात्राओं का मालिक अपने से दूसरे बैठा है स्टेटस भाव में। दो नंबर क्या होता है? धन भाव, फिक्स मनी। तो ये भी आपको लिंक अप करना है। यहां से वो नजर कहां डाल रहे हैं? माता के भाव में। पिता के साथ सब संबंध अच्छे हैं। अब माँ का जो घर है वो shani की लॉर्डशिप है, चंद्रमा नजर डाल रहे हैं, तो देखो चंद्रमा अगर अपने ही घर को नजर डाल रहे हैं जो कारक है, तो वो माँ के लिए भी अच्छा ही होगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। आपका घर होने के पूरे पूरे आसार हैं, शर्त एक है कि shani की स्थिति भी अच्छी हो, आपका खुद का मकान होगा, वाहन होगा, माता के साथ संबंध अच्छे होंगे, ठीक है। अब इसमें चलते हैं वृश्चिक लगन के ग्यारहवें भाव में अगर चंद्रमा बैठे हैं तो किस प्रकार का फल यहाँ देखने को मिलता है। वृश्चिक लगन ग्यारहवां भाव, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एंटी क्लॉकवाइज गिने तो ग्यारहवां नंबर। ग्यारहवें नंबर पर कौन सी राशि आ रही है? कन्या राशि वृश्चिक लगन। कन्या राशि का मालिक कौन है? बुध। वृश्चिक का मालिक कौन है? मंगल। देखो लग्नाधिपति और जब राशि अधिपति में आपस में तना तनी अगर हो कि भाई मैं आपको शत्रु मानता हूं, तो फिर इस कंडीशन में क्या होता है? इस कंडीशन में अगर ये दोनों अति शत्रु बन जाते हैं तो वो व्यक्ति किसी एक काम को लेकर स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होता, बड़ी जल्दी बदल जाता है, क्योंकि लग्नाधिपति और राशि अधिपति के आपस में ही नहीं बन रही है। हाँ, अगर वो किसी कारण से यहां पर उनकी मैत्री या समस्थिति आ जाती है, ठीक है, अब शत्रु हैं वो दोनों, और वो जब हम गिनते हैं भाई, मान लीजिए बुध है, जैसे बुध है वो अपने से बारहवां नंबर पर आ जाए, यहाँ से बारह, चंद्रमा से बारह नंबर पर बैठ जाए, तो आपको पता है बारह नंबर पर बैठने पर कोई ग्रह तात्कालिक क्या हो जाता है? मित्र हो जाता है। अगर एक नंबर पर बैठेगा तो तात्कालिक शत्रु कहलाएगा वो। तो अगर वो तात्कालिक मित्र बन गया लेकिन वो वैसे नैसर्गिक उसका शत्रु था, तो मत, मतलब मित्र और शत्रु मिलने पर रिजल्ट क्या मिलेगा आपको? सम, तो ठीक हो जाएगा। तो ये बात बहुत जरूरी है, खासकर ऐसी कुंडलियों में जहां लग्नाधिपति और राशि अधिपति क्रॉस करते हैं, एक दूसरे को कट, कटते हैं, या कहीं इस प्रकार से घर परिवर्तन करके बैठ जाएं, जैसे मंगल बुध के घर में बैठ जाए, बुध मंगल के घर में बैठ जाए, तब भी फिर वो अपने घर को नहीं बिगड़ने देगा। और स्पेशली अगर ऐसा लग्न और राशि स्वामी के लिए होता है तो वो बुरा नहीं, अच्छा माना जाएगा। परिवर्तन राजयोग बड़ी प्रबल स्थिति में बन जाएगा। तो ये बात याद रखिएगा, राशि का मालिक और लग्न का मालिक मित्र हो तो अच्छा होता है, और अगर राशि और, और लग्न एक ही हो और मजबूत स्थिति में हो तो फिर तो कमाल ही हो जाता है, क्योंकि उसका ट्राइन हाउसेस, केंद्र हाउसेस, लगन हाउस, तीनों ही मजबूत माने जाएंगे। अब यहाँ बैठे हैं तो जीवन भर वो आय के लिए ही रहेगा, आय होगी भी उसको, कोई इसमें कोई दो राय नहीं है। बुध का इंटेलिजेंट रूप है वो कन्या राशि, यहाँ से नज़र डाल रहे हैं वो आपके पुत्र भाव में, पुत्र सुख आपको दिलवाएंगे, sudden gains, lottery, romance part को एक्टिव करेंगे, ठीक है। इसमें ध्यान रखिएगा, जैसे मान लीजिए इस में कैसे देखना है कि लव मैरिज होगी कि नहीं होगी। जैसे इस भाव का मालिक है शुक्र, वो बैठा है यहाँ पर, एक्सेल्ड करके बैठा हुआ है, तो ऐसे व्यक्ति प्राय जो मतलब इन बिटवीन एजुकेशन में ही उसको जो उसको पार्टनर या व्यक्ति उसको मिलता है, उसको ही प्राय वो अपना जीवन का पार्टनर बना लेता है, लाइफ पार्टनर बना लेता है। रोमांस भाव में सातवें घर का मालिक एक्सेल्ड करके बैठा है, तो इन दोनों भावों का अच्छा कनेक्शन एक लव मैरिज बताता है और सक्सेसफुल लव मैरिज बताता है, अगर ये एक्सेल्ड करके यहां बैठता है, ठीक है। अगर कनेक्शन हो रहा है लेकिन गलत तरह से या गलत प्लैनेट बैठे हैं, एक दूसरे के एनिमी बैठे हैं, तो विवाह होगा लेकिन वो टूट जाएगा। लव मैरिज होगी लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं होगी। तो इस प्रकार से देखना है। इस केस में मान लीजिए यहाँ शुक्र नहीं भी बैठा है, कहीं और भी वो सग्रह के बैठा है, तो वो मैंने बोला ना इनके कनेक्शन, कनेक्शन को आपको भूलना नहीं है हमेशा। तो ये बात तो तय है कि रोमांस तो होगा ही, और इस बात की भी पुष्टि कर रहा है कि वो रोमांस वाला व्यक्ति इसके खर्चे भी करवाएगा खूब, और वो उसके जीवन में पार्टनर की हैसियत भी लेगा, ठीक है। और अगर जैसे चंद्रमा वगैरह के रिलेशनशिप बन जाए इनके साथ, या shani का रिलेशनशिप बन जाए, तो माँ के साथ भी या पिता के साथ भी, जैसे इसके साथ नौवें भाव का कनेक्शन बन जाए, वो जानते होंगे, तो इसको बोल सकते हैं love in arrange marriage. Clear हो गया भाई? लव था लेकिन उसको अरेंज मैरिज के रूप में बदल दिया गया परिवार की सहमति से। इंटरकास्ट मैरिज जनरली कैसे देखा जाता है? देखिए, जो, जो भी मैरिज भाव के लिए रिस्पॉन्सिबल ग्रह है, अगर वो जैसे किसी राहु केतु ग्रह के साथ कंज्वाइन कर जाते हैं, तो राहु केतु क्या बताते हैं? लीक से हटकर चलना या चली आ रही चीजों को ना मानना। क्लियर हो गया? इसको एक एंगल से अच्छा भी देखा जा सकता है, एक एंगल से बुरा भी देखा जा सकता है। जैसे ऐसे व्यक्ति को आप कह देते हैं भाई ये व्यक्ति रूढ़ियों को नहीं मानता, तो एक प्रकार से पॉजिटिव वाक्य है ये। लेकिन हमारे संस्कारों को ना मानने वाला भी, वो भी एक एंगल निकलता है, तो वो आपको देखना होगा। अगर राहु में अच्छे ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है तो वो रूढ़ियों को नहीं मानेगा, और राहु इंडिपेंडेंटली किसी गलत जगह बैठा हुआ है तो फिर वो संस्कारों को नहीं मानेगा, संस्कार विहीन हो जाएगा व्यक्ति। तो जैसे अब यहां पर शुक्र रिस्पॉन्सिबल है, अब शुक्र जैसा कोई प्लैनेट इन, इन फॉरेनर के साथ बैठ जाए, राहु केतु के साथ बैठ जाए, तो फिर वो बताता है कि भाई अपने कास्ट से अलग, स्पेशली अगर किसी kundli में हमने देखा है ज़्यादातर, मेरा अनुभव ये कहता है कि भाई अगर गुरु जो है, गुरु कहीं आ, गुरु चंडाल दोष से पीड़ित है, तो ऐसा बहुत व्यक्तियों के देखा गया है कि वो अपनी कास्ट से अलग जगह पर विवाह करते हैं, इंटर कास्ट मैरिज करते हैं, क्योंकि राहु गुरु को बहुत बुरी तरह, गुरु मतलब हमारा मोरल वैल्यू, नैतिक मूल्य को बहुत बुरी तरह प्रभावित कर सकता है। ठीक है, तो ये ये ध्यान रखना है इस चीज़ को। अब चंद्रमा यहाँ बैठकर इसको बलि कर रहे हैं, एक दो तीन, भाग्य स्थान का मालिक अपने से तीसरे भाव में बैठा है। हायर रिसर्च जरूर करनी चाहिए, आय के साधन बढ़ जाएंगे, ये बता रहा है। एक दो तीन का मतलब क्या है? तीन का मतलब यह है कि आपके भाग्य स्थान में आपके मित्र मदद करेंगे और ब्रिज का काम आपके भाई बहन करेंगे। तीन number is your small sister and brothers. ठीक है, तो जब भी आप कोई ऐसी हायर रिसर्च करते हैं, आय भाव के साधन बढ़ेंगे, उसमें आपके भाई बहन भी काफ़ी पॉजिटिव रोल प्ले करेंगे। ठीक है, तो इससे एक बात की पुष्टि और हो रही है कि your mother is also responsible for your profit, because चंद्रमा को कारक माना जाता है चौथे भाव का और माँ का। अब हम चलते हैं वृश्चिक लगन के बारहवें भाव में। क्लियर हो गया? तो वृश्चिक लगन के बारहवें भाव में चंद्रमा किस प्रकार का फल हमें देते हैं वो देखते हैं।
लगन क्या है? वृश्चिक। राशि क्या है? तुला। दोनों के मालिक ये है मंगल, ये है शुक्र। अब राशि का मालिक कहां राशि का मालिक बन रहा है? तुला राशि कहते हैं ना, अभी बड़ी ज्यादा सोच विचार करके चलती है तुला। अब यहां पर जरा देखो, ये सोच विचार अलग अलग प्रकार का हो सकता है। काल पुरुष की kundli में ये सातवां नंबर आपके व्यापार का है, पार्टनर का है, बट यहां पर अभी ये कहां चला गया है? खर्च व्यय भाव में। तो व्यय भाव को लेकर विचार करते रहेंगे, जिंदगी उसकी इसी भाव को लेकर बीतेगी, व्यय भाव को लेकर। और मेरे बारे में कोई क्या सोचता है, क्लियर हो गया ना? देखिए, आप के सीक्रेट्स जो आप दूसरों को नहीं बताना चाहते वो ये, और आपके साथ वाले जो लोग रहते हैं वो सीक्रेट बार बार, तो इस चीज के लिए आप बड़े परेशान भी रहते हो हैं, क्योंकि मैंने बोला ना छः आठ बारह बेनिफिक प्लैनेट के लिए कोई बहुत अच्छी जगह नहीं है। लेकिन अब इसमें एक बात नोट करने वाली है, अगर शुक्र यहां पर स्वगृही होकर बैठ जाते हैं तो क्या ऐसा व्यक्ति, अब देखो दो दो बेनिफिक प्लैनेट बारहवें भाव में चले गए, लेकिन इसमें एक बड़ी चीज क्या आ रही है कि भाई वो अपना घर लेकर आया है शुक्र, तो खर्चे बड़े शाही होंगे। खर्चा का अर्थ क्या है? सीधा सीधा खर्चा तभी कर सकता है जब कोई धन आएगा कहीं से। तो और शुक्र का डायरेक्ट कनेक्शन उसके वाइफ के साथ दिखा रहा है, क्लियर हो गया। और चंद्रमा उसके भाग्य स्थान का कारक है जो उसके बारहवें स्थान में बैठा है। तो और यहां से किससे कनेक्ट हो रहा है? एक दो तीन चार, क्लियर हो गया। चार, चौथा भाव क्या बताता है? सुख। बारहवां भाव क्या बताता है? व्यय, मोक्षा। तो यहां पर एक पॉजिटिव साइड आ रही है, भाग्य का मोक्ष से कनेक्शन हो रहा है वाया नंबर चार। तो आपको भी बारह नंबर यानी मोक्षा के रिलेटेड कोई भी इस प्रकार का वेंचर करते हैं आप, धर्म धार्मिक अनुष्ठान करते हैं आप, तो आपको हमेशा जीवन में सुख की अनुभूति होगी। आपको लग रहा है यार मेरे जीवन में सुख का हार्स हो रहा है, कमी हो रही है, तो इस प्रकार की चीज़ें आपको करनी चाहिए, धार्मिक अनुष्ठान करने चाहिए। क्लियर? और ये ये कौन से धार्मिक अनुष्ठान है जो सीक्रेट्स होते हैं, चुपचाप किए जाने वाले, उसका आपको फायदा मिलता है। ठीक है, मतलब दिखावा ना करें इस प्रकार के। चुपचाप कहने वाला ये नहीं गुप्त गुपचुप तरीके से कोई चोरी नहीं करनी है आपको, लेकिन गुप्त दान वाले रूप में इस प्रकार के अनुष्ठान करने से सुख में बढ़ोतरी होती है।
क्लियर? तो यहां से वो नजर डाल रहे हैं आपके रिपु भाव में। रिपुओं से आप डट के मुकाबला करते होंगे, और चंद्रमा क्योंकि यहां से नजर डाल रहा है जो आपकी राशि का स्वामी भी है, तो ये भी बताता है चंद्रमा कि आप अपने शत्रुओं से मुकाबला तो डट के करेंगे, लेकिन चंद्रमा उसमें एक नरमी लाएगा, शांत रखेगा। छठा भाव आपका नौकर चाकर का भी होता है, पशुओं का भी होता है। क्लियर? तो अगर मंगल की स्थिति अच्छी है तो ऐसे व्यक्ति के घर नौकर चाकर भी होते हैं। क्लियर? चंद्रमा की स्थिति ये बताती है कि वो आ, महिला नौकर चाकरों की संख्या में भी इजाफा होता है। जितने ज़्यादा यानी स्त्री स्त्री लिंग ग्रह यहाँ प्रभाव डालेंगे, उतना ही ज़्यादा उन जेंडर का प्रभाव बढ़ना, बढ़ना शुरू कर देगा। जैसे सारे बेनिफिक नॉट बेनिफिक, सारे स्त्री लिंग ग्रह अगर नजर डालेंगे तो स्त्रियों की संख्या नौकर चाकर में अधिक हो जाएगी। अब घर का मालिक कौन है? मंगल। नजर डालने वाला कौन है? चंद्रमा। डोमि रिजल्ट किसके पास रहेगा? सुरक्षित मंगल के पास ही रहेगा। लेकिन बीच में चहलकदमी कौन कर रहे हैं? चंद्रमा। तो ये था वृश्चिक लगन के अलग अलग बारह भावों में चंद्रमा का फल। याद रखिए, हम एक प्रकार से ये कह सकते हैं कि लग्न और राशियों का डिस्कशन चल रहा है। ये चंद्रमा को सिर्फ एक ग्रह मान लेना भारी भूल साबित होगा। इसको आप आपके मन का कारक मानिए। चंद्रमा जहां बैठ जाएगा आपका जीवन उसी के इर्द गिर्द रहेगा हमेशा, हंड्रेड परसेंट। इसको नोट कर लीजिए, इसका जीवन उसी के इर्द गिर्द घूमेगा। कहता जी सबसे बढ़िया फिर घर कौन सा होना चाहिए चंद्रमा के हिसाब से? भाई जो डिक्लेयर किया हुआ है काल पुरुष की कुंडली में चौथा घर ही होना चाहिए, उसी के इर्द गिर्द हृदय में रहे चंद्रमा का वास। क्या हृदय से बोलेंगे आप, भवन आपका बहुत अच्छा होगा, जो भी आपके घर को देख लेगा हारमोनी आ जाएगी। ये भाई जो तय किया गया है वहां होगा। तो देखिए, मैं तो ये समझता हूं एक्साइटेड स्टेट में भी बहुत लंबे समय तक नहीं रहा जा सकता है, लेकिन जो स्वग्रही होने का सुख है वो तो फिर आप पूछो ही मत। जो आनंद हमें घर में आता है वो कहाँ होटलों में ज़्यादा दिन तक आता है। तो इसलिए इस बात को भी आप समझिएगा। कहता सर मेरी कुंडली में कोई भी उच्च का ग्रह नहीं है, कोई बात नहीं है, स्वग्रही है बस, मोर देन इनफ। लंबी अवस्था में अगर आपको सुख चाहिए तो स्वग्रही का ही आनंद आएगा। एक्साइटेड स्टेट में ग्रह आपको कुछ समय के ऐसा लगता है हाँ भाई पार्टी पार्टी पार्टी, क्लियर, और वो कई बार भटक जाता है, अपने नैतिक मूल्य खो बैठता है।
सर उठाकर चलने लग जाता है, स्वाभिमानी की बजाय अहंकारी हो जाता है जब वो एक्सेल्ड कर जाता है। तो इसीलिए हर चीज को अच्छी दृष्टि से देखना पड़ेगा। जिसको astrology जानना है उनको दर्शन शास्त्र के कई ग्रंथ, एक नहीं दो तीन ग्रंथ पढ़ने पड़ेंगे, तब वो उसकी सार्थकता को समझ पाएंगे, नहीं तो वो गलती करेंगे। कुछ नहीं पढ़ सकते हैं तो आप कम से कम तीन चार बार भगवत गीता का संपूर्ण अध्ययन करें, तब इसको समझ पाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय भृगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य। भगवान से यही प्रार्थना है, इन गुरुओं से यही प्रार्थना है कि jyotish का सच्चा ज्ञान ना सिर्फ भारत में पूरी दुनिया में फैले। इसी मंगल का कामना के साथ धन्यवाद।